सब्सक्राइब कीजिए Mahavidya Sadhak Pariwar official channel को, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, ऑल ऑप्शन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
जाना प्रोग्राम बन गया कि Nikhildham जाना है। फिर आपके वीआईपी गुरुजी हैं, उनका नाम मैंने रखा है वीआईपी गुरुजी। तो वीआईपी गुरुजी ने कहा आपके कि आप चलो वीडियो बना लेते हैं। मैं कहा बना लो जाके, मैं भी बड़े गुरु जी के दर्शन कराऊंगी। तो बस तुम लोग से मिलने का मन हो गया कि चलो इसी बहाने तुमसे मिल लेंगे। शायद तुम्हारा भी मन बार बार हो रहा होगा मिलने का कि मुझसे मिलने का, क्योंकि दोनों तरफ से जब दिया जलता है तो पतंगा भी जलता है। आपका भी मन हो रहा होगा था और मैंने भी कहा चलो इसी बहाने आप लोगों से मिल लूँगी। और Janmashtami है, Janmashtami करीब आ रही है और मैं तो कृष्ण के दर्शन करके आ ही रही हूँ, साथ साथ कृष्ण बैठे हैं यहाँ। तो मैं आज यही सोच रही थी, बड़े गुरु जी के सामने बाद मंदिर में जाती हूँ तो उनकी मूर्ति के सामने बैठती हूँ तो वो थोड़ी देर बाद कृष्ण के समान दिखने लगते हैं मुझे, और पूर्ण कृष्णत्व आ जाता है उनके चेहरे पर, वही मुस्कुराहट आ जाती है, हंसी आ जाती है, उनकी आंखों में एक चमक आ जाती है। और शायद तुम लोगों में से बहुत लोगों ने इस चीज़ को फील किया होगा, और जिन लोगों ने नहीं किया होता वो इस चीज़ को फील करें कि तुम लोग को ऐसा ना लगे हम बड़े गुरु जी की मूर्ति के सामने बैठे हैं। जिस दिन ऐसा लगने लगे कि सामने कृष्ण भगवान बैठे मुस्कुरा रहे हैं, हमें देख रहे हैं, हमसे हंसी ठिठोली कर रहे हैं, और ये चीज़ जब आएगी जब तुम्हारे अंदर देवत्व आएगा, एक मनुष्यता आएगी। जैसे जैसे हमारे अंदर से पशुता खत्म होती है मन तो मनुष्यता आती है, और उसके बाद देवत्व आता है। देवत्व आता इन दो आंखों से तो हम कभी नहीं देख पाएंगे। दो आंखों से तो ऐसा लगेगा जैसे हम बड़े गुरु जी की मूर्ति देख रहे हैं, एक मूर्ति के सामने बैठे हैं। और इन दो आंखों से तो कुछ भी नहीं दिखेगा, Nikhildham भी आपको जागृत नहीं लगेगा। पर जिस दिन आपके अंदर की आंखें जागृत हो जाएंगी, जिस दिन एक दिव्य आंखें जागृत हो जाएंगी आपकी, जिस दिन आपका दिया जल जाएगा, जिस दिन आप में चेतना आ जाएगी, तो आपको सामने बैठे हुए कृष्ण नजर आएंगे, आप पहचान जाएंगे। फिर आपको एक ऐसा नहीं लगेगा कि ये आम लोग बैठे हैं, एक आम आदमी बैठे हैं। हम एक जेब कतरे को भी नहीं पहचान पाते। हमारे पास एक जेब कतरा बैठता है तो हम जेब कतरे को नहीं पहचान पाते कि हमारे बाजू में एक जेब कतरा बैठा है। हमारे पास एक ढोंगी बैठा रहता है जो आपसे रो, रोज़ मीठी मीठी बातें करेगा, आपसे दो साल से मीठी मीठी बात कर रहा है, आप उसको भी नहीं पहचान पाएंगे। तो फिर आप निखिलेशान को कैसे पहचान पाएंगे, कैसे आप कृष्ण को पहचानेंगे? जब हम एक जेब कतरा को नहीं पहचान सकते, झूठे को नहीं पहचान सकते, तो कृष्ण को कैसे पहचानेंगे? उनके लिए आपको वो आंखें चाहिए। और जब जल, जले हुए दिए के पास बहुत सारे दिए रखे हैं, पर एक जलता हुआ दिया है, एक जलता हुआ दिया अगर है तो पूरे कमरे के दिए जलने लगेंगे जितने ही पास आओगे। और मैं बार बार आती हूँ तुम्हारे पास, बार बार तुम्हारा दिया जलाने के लिए कि तुम्हारा दिया जले, तुम्हारे आंखों में एक चेतना आए, तुम्हारी आंखों में वो बात आए कि तुम साक्षात कृष्ण को देख सको, कृष्ण की मुस्कुराहट देख सको, उनकी छलछलाहट देख सको, उनसे बात कर सको, मूर्ति तुमसे बात करे। क्योंकि मुझसे तो बात करती है, मुझसे गुरुजी ने कहा था कि मेरी मूर्ति तुमसे बात करेगी, और आज मैं गई तो बिल्कुल कृष्ण स्वामी मुस्कुरा रहे थे। और यही कृष्ण तुमको प्राप्त हो, यही तुमको प्राप्त हो, ऐसा ही आशीर्वाद है, ये दृष्टि तुम्हें प्राप्त हो। मेरा बहुत बहुत आशीर्वाद है। और Janmashtami आ रही है, मैं फिर कहूँगी, बार बार मैं आती हूँ, शिविर करती हूँ, तुमको ऐसा नहीं लगता कि माता जी बार मैं तुमसे मिलने आती हूँ। शिविर एक बहाना है, ऑनलाइन तो एक बहाना है कि हम और तुम आमने सामने हो, किसी भी बहाने आपसे बात हो जाए, आपको देख लूँ ऑनलाइन में, ऐसे नहीं तो ऐसे। ये एक प्रेम होता है, एक अपनापन होता है, और आप लोगों से बहुत प्रेम है, पर आप लोग रजिस्ट्रेशन कराते ही नहीं हैं, आप लोग आते ही नहीं सामने। क्या फ़र्क पड़ता है हज़ार पाँच सौ रुपये, ऐसे ही आदमी हज़ार दो हज़ार रुपये खर्च करके पान खा के थूक के फेंक देता है, पर मिलना लाखों करोड़ों रुपए के बराबर है कि आप मेरे सामने बैठे हैं, अपने वीआईपी गुरुजी के सामने बैठे हैं, बात कर रहे हैं, आप सुन रहे हैं, ये कितना महत्वपूर्ण है। मुझे तो आपको देखना बहुत महत्वपूर्ण लगता है कि हम आपसे मिल रहे हैं, आपको देख रहे हैं। अब आपको कितना महत्वपूर्ण लगता है ये आप जाने, आप किस चीज़ को जीवन में प्रायोरिटी देते हैं। मैं तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी अपने जीवन में तुम लोगों को दी है, अगर और तुम लोगों ने किस चीज़ को दी है ये तुम्हारे ऊपर निर्भर है। फिर भी मेरा बहुत आशीर्वाद है कि तुम प्योरिटी दो कि हाँ माता जी गुरु जी आने वाले हैं, शिविर होने वाला है, तो हमको रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, हमको जाना चाहिए सामने, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आना चाहिए कि हमें लगे कि नहीं अब इतने से ज़्यादा लोग हम ले नहीं सकते, इतने सारे लोग हैं, पर तुम लोग क्या सोए हुए हो, कब जागोगे? अब मैं इसे उठाने आई हूँ, मेरा काम एक ही है कि बच्चों को उठाना, उठो, बहुत सो लिया, एक चेतना है तुम में। भगवान राम ने मर्यादा की बात कही, कृष्ण कर्म की बात कही, पर मैं सिर्फ तुम्हें उठाने की बात करती हूँ, उठ जाओ, अब अब बहुत सो लिया, अब जागो। और वो तो जागो और उठने के बाद वो दृष्टि तुम्हें प्राप्त हो कि तुम्हें कृष्ण के दर्शन होने लगे। यही एक बार फिर से आशीर्वाद देती हूँ। अब आगे आपके वीआईपी गुरुजी बोलेंगे, मैं बोलने थोड़ी आई थी, उन्होंने कहा बोलो तो मैंने बोल दिया। मैं कोई
नमस्कार, मैं Mahavidhya Sadhak Pariwar से आपकी माता जी के साथ फिर आपके सामने एक बार आया हुआ हूँ और Nikhildham में हम लोग बैठे हैं। आने थोड़े दिनों बाद कृष्ण Janmashtami है। भगवान Shree Krishn के दोनों रूप हैं यहाँ पे, एक बाल रूप में बैठे हैं, एक बंसी बजाते हुए रूप में बैठे हैं। और अचानक माता जी ने कहा चलो मैं भी चलती हूँ, और थोड़ा समय हो गया था, श्रीविद्या का, का वीडियो मैंने आपको बना के दिया और वीडियो बनाने के बाद फिर माता जी का बगला मुखी आया, पार्ट वन पार्ट टू आया, और ये भी श्रीविद्या पार्ट थ्री है, जिसको आप कह सकते हो कि इसका नाम क्या दिया जाए तो श्रीविद्या पार्ट थ्री इसको कह सकते हो। और इसकी, इसका सबसे एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, who is Lord Krishna? भगवान कृष्ण कौन है? भगवान Krishna is a love child. भगवान कृष्ण को आप लव चाइल्ड के, भगवान कृष्ण यशोदा के बेटे थोड़ी हैं, पुत्र थोड़ी, उनके, उनके बायोलॉजिकल पुत्र थोड़ी हैं यशोदा माँ के, पर फिर भी उनको लव चाइल्ड कहा जाता है, क्योंकि जैसे ही पैदा हुए उनको टोकरी में रख के उनके पिताजी यमुना पार करके वहाँ पे दे आई यशोदा जी को। यशोदा जी के बच्चे नहीं थे और उन्होंने उसको, उनको पाल पोस के बड़ा किया। आप भी, आप किसी भी मंदिर में जाओगे, कहीं भी जाओगे तो यशोदा माँ का, का जो मंदिर होता है वो द्वारकाधीश जी के, आप किसी कृष्ण भगवान के मंदिर के सामने उनका मंदिर होता है और उनकी आंखें ऐसी बनाई जाती हैं कि वो सामने जो मंदिर में श्री विग्रह भगवान श्री कृष्ण का मौजूद है उसकी उन पर यशोदा माँ की आंखें टिकी हों, ये बनाया जाता है। तो he is he is a love child of Yashoda. और यशोदा ने उनको इतना प्रेम किया, इतना प्यार किया, इतना उस, उनके लिए सब कुछ किया और हमेशा उनको देखती रही। Who is lord, who is Lord Hanuman? Hanuman कौन है? हनुमान जी के इस देश में बहुत भक्त है। हनुमान जी क्या है? मैं आपसे श्रीविद्या क्या, Hanuman ji is a love child. वो उनके पास तो वायुदेव आए और वायुदेव ने आके उनकी माँ अंजना से कहा, अंजना अप्सरा थी, उनसे कहा कि ये मैं आपके साथ संतान उत्पन्न करना चाहता हूँ। वो नाराज भी हुए, नाराज भी उनकी माँ, उनका नहीं आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, मैं आपके कर्ण के थ्रू ही कर दूंगा। और हनुमान जी का प्राकट्य हुआ। हनुमान जी तो लव चाइल्ड हैं और जब उनके पीछे एक लव चाइल्ड के पीछे वायुदेव जब उनको लगती इंद्र मार देता है तो वायुदेव, वायुदेव को तो इतना गुस्सा आता है कि पूरे संसार की वायु रोक देते हैं अपने लव चाइल्ड के पीछे। Who is Krishna, who is Karna? Karna कौन है? कर्ण सूर्य भगवान का लव चाइल्ड है। जब सारे प्लेनेट के राजा है उनका लव चाइल्ड है। उनका तो क्या कहते हैं, कुंती के साथ सूर्य भगवान ने मिलके इनको पैदा किया है, या कर्ण को दिया। और कर्ण को उन्होंने कैसा थोड़ी सूर्य भगवान के बायोलॉजिकल पुत्र नहीं थे, थे पर ये लव चाइल्ड था कर्ण, तो उसको तो उन्होंने अपना कवच और कुंडल दे दिया। और उसके पीछे तो इतनी जबरदस्त तरीके से वो आ गए थे, वो कभी महाभारत में हारता ही नहीं। बिल्कुल दो, दोनों हाथ पूरे अपने हाथ लेके साथ पूरे अस्त्र शस्त्र दल बल पूरी इच्छा शक्ति के साथ खड़े हुए थे। सूर्य भगवान अपने लव चाइल्ड को हारने थोड़ी देते। पर वहां पे कृष्ण भगवान, लॉर्ड कृष्णा भी थे, जिन्होंने महासुदर्शन चक्र, वो उनसे भी बड़े लव चाइल्ड थे, वो तो यशोदा के पुत्र बने, तो उनने वो उनके उसके कारण कृष्ण कर्ण की मृत्यु हो गई, वरना कर्ण की मृत्यु थोड़ी हो पाती। ये कौन है? राम पूरा पूरे पांडव और कौरव कौन है? जनक नंदिनी सीता कौन है? सीता जी को जो जनक भगवान थे उनकी तो, जो राजा जनक थे उनकी तो शारीरिक रूप से संतान उत्पन्न करने की क्षमता चली गई थी। वो तो कह कहानी है कि ठीक है, जब हल में से निकली तो ये निकली, ठीक है, पृथ्वी ने उनको उत्पन्न किया, वो सारी बातें हैं। हमारा जो ग्रंथ है वो सारे एक प्रतीकात्मक रूप में चलते हैं, पर वो लव चाइल्ड हैं और उनको मतलब ये कहा गया उसमें स्पष्ट कि सीता जी उनको खेत में प्राप्त हुई हैं और खेत में प्राप्त होने के बाद उन्होंने उनको बड़ा पला पाल पोस के बड़ा किया, सारी चीज़ें की। और यही याद पुत्रेष्टि यज्ञ तो दशरथ को भी करना, दशरथ में तो दशरथ की भी उम्र निकल गई थी संतान उत्पत्ति की। फिर पुत्रेष्टि यज्ञ हुआ, उसमें ऋषि मुनि आए, सारे लोग आए, जो भी हुआ उस पर वो वो विषयों में मैं जाना नहीं चाहता, पर जो मैं बात कह रहा हूँ आपके पुराणों की बात कह रहा हूँ, मैं अपने मन से कुछ भी जोड़ नहीं रहा। तो उसके बाद जो चारों पुत्र उत्पन्न होते, they are love child, और उनमें इतना प्रेम था, उन चारों में चारों पुत्र चार माओ से उत्पन्न होते और चारों में इतना प्रेम था कि भरत में, राम में, लक्ष्मण में और शत्रुघ्न में इतना प्रेम था, इतना तो बायोलॉजिकल पुत्र पुत्रियों में नहीं होता प्रेम जितना प्रेम था। They are the love child. कौन है ये लोग? कौरव पांडव कौन है? ये भी तुम सब लव चाइल्ड हैं। इनके पिता लोगों या राजा लोगों की उम्र उस समय बहुत हो गई, सत्तर अस्सी साल, पिछहत्तर साल, वो संतान उत्पत्ति करने की क्षमता थोड़ी रखते थे। पर जो भी हुआ, सारी चीजें हुई, उत्पन्न हुए, वंश चलाने के लिए सारी चीजें उत्पन्न हुई। तो आप देखोगे जितने भी ऋषि, मेरा गुरु तो भारद्वाज है। अब भारद्वाज ऋषि कौन है? वो भी अप्सरा के पुत्र हैं, वो लव चाइल्ड हैं। अब मेन, मेनका, मेनका और विश्वामित्र की लव चाइल्ड कौन है? मेनका विश्वामित्र का लव चाइल्ड शकुंतला है। और शकुंतला के लिए वो इतना प्रेम करते हैं कि राजा दुष्यंत के सामने हाथ जोड़ के खड़ा हो जाते हैं, विश्वामित्र खड़ा हो जाता है हाथ जोड़ के, क्योंकि उनकी पुत्री है, लव चाइल्ड है। और उसके, उससे जो बच्चा पैदा होता है दुष्यंत फिर भूल जाता है, दुष्यंत इसको भूल जा, शकुंतला को भूल जाता है राजा, विवाह के बाद कुछ श्राप रहता है, तो उससे जो पुत्र उत्पन्न होते हैं वो भरत, जिसके नाम पे इस देश का नाम ही भारत पड़ा है। ये सनातन संस्कृति है, ये सनातन धर्म है। पाराशर ऋषि है, पाराशर से वेद, अब हो सकता है मैं जो वेद व्यास है, Ved Ved Vyas is a love child. सब अप्सराओं, अप्सराओं के साथ ये रहा है कि अप्सराओं को समागम के बाद अप्सराओं का कौमार्य कभी भंग ही नहीं होता, वो जस की तस रहती हैं। इंद्र, रम्मा, मेनका ने तो स्पष्ट रूप से कहा है, मैंने अपनी जिंदगी में चौबीस इंद्र देखे हैं, पच्चीसवें इंद्र के समय मैं अपना शरीर त्यागूंगी। मतलब चौबीस इंद्र मतलब एक प्रधान, एक, एक प्रधानमंत्री अगर देश का पाँच आ, साल के लिए होता है तो आप सब चौबीस प्रधानमंत्रियों को लगा लो कितने साल हो गए। मतलब वो उसने कहा कि जब, जब तक चौबीस इंद्र हो जाएंगे, पता नहीं कितने सौ हजार साल की बात होगी, तब तक मैं, आ, मैं यहाँ पे रहूंगी। तो ये जो कहानियाँ, ये जो चीजें हैं, ये जो who is Jesus Christ? Jesus Christ is a love child. उनकी माँ कोई, उनके पिता का तो नाम ही, उनकी माँ, माँ, माँ तो कुंवारी थी। आज जिनकी पूजा होती, चाहे जिनकी भी होती है, who is Makardhwaj? Makardhwaj is a love child, एक प्रेम के द्वारा उत्पन्न हुए बालक हैं। हनुमान जी को खुद नहीं मालूम था कि कब अप्सरा ने मुझे कब अप्सरा के द्वारा वो उत्पन्न हो गए, पर जब वो गए तो बंध गए, हनुमान जी बंध गए।
हनुमान जी बंध गए। भाई बकर ध्वज नहीं, एक आदमी था जिसने हनुमान जी को बोला ठीक है तब तू मेरा लव चाइल्ड है, तो उसके सामने सब कुछ करने को। तो मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि जो हिंदुस्तान में गुरु शिष्य परंपरा है, वो गुरु शिष्य परंपरा बहुत पवित्र और संसार की सबसे सबसे बड़ी परंपरा है। इसमें सिर्फ जो शिष्य होते हैं वो लव चाइल्ड होते हैं, गुरु और गुरु और गुरु माता के लव चाइल्ड शिष्य होते हैं। भाई कोई शिष्य अब बायोलॉजिकली उत्पन्न थोड़ी होते हो आप लोग मुझसे, या आपका उत्पत्ति जो शिष्य होती है, या जब शिष्य कोरोना से पीड़ित होते हैं तो क्यों माँ माता जी रात भर जागती है, क्यों उनके लिए प्रार्थना करती है, क्यों उनके लिए अपनी पूरी सिद्धि झोंक देती है, क्यों मैं उनके लिए पूरा अपना सब कुछ लगाने पर तैयार हो जाता, क्यों? क्योंकि लव चाइल्ड होते हैं। ये आप देख लीजिए, जितने भी जितने भी गुरु गुरुत्व तभी आएगा जब तक लव चाइल्ड नहीं होंगे। हम लोग कौन हैं? हम लोग भी, हम कोई निखिलेश्वरानंद जी के बायोलॉजिकल बच्चे थोड़ी हैं, पर हम लोग के लिए गुरुजी हर कुछ करने को तैयार हो जाते हैं। आज गुरु हम लोगों के लिए बिल्कुल तलवार लेके खड़े हो जाते हैं, हमारी रक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए, हमारी आन बान शान के लिए गुरुजी हर चीज़ के लिए तैयार खड़े हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि because we are love child of Nikhileshwaranand. हम निखिलेश्वरानंद के लव चाइल्ड हैं। हम पेड़ इसलिए उत्पन्न नहीं हो गए। एक तरीके ऐसे हैं कि भैया हमारे देश में तो ऐसे भी बच्चे पैदा किए जाते हैं, सब कॉन्टिनेंट में, कई संप्रदायों में या कई धर्मों में जनसंख्या वृद्धि के लिए बच्चे पैदा करो, चार शादी करो और 500 बच्चों का कुनबा बना लो, जनसंख्या वृद्धि के लिए बच्चे पैदा किए गए। अब जो जो जहाँ पे थॉट ही यही है कि जनसंख्या वृद्धि के लिए बच्चों को पैदा किया गया, उनमें कौन सा बच्चा विलक्षण निकलता है? एक भी नहीं निकलता। सब तलवार चाकू लेकर लड़ाई झगड़ा यही वो साथ दंगा फसाद करेंगे, क्योंकि उनकी उत्पत्ति जनसंख्या वृद्धि के लिए की गई है। हर साल एक बच्चा पैदा करना है। बहुत सारे लोग बच्चा पैदा करते हैं वंश चलाने के लिए। अरे लड़का लड़की को, लड़की ऐसी है तो लड़का पैदा करो, लड़का पैदा करने के चक्कर में वो चार पांच बच्चे पैदा कर देते, तो उनका एम अलग। कुछ शराब पी के बच्चे पैदा कर देते हैं, कुछ ऐसे ही आधे अधूरे पैदा हो जाते हैं, होना है तो हो गए, शादी हुई किससे हुई, क्या हुआ क्या हुआ, बच्चे हो गए, उनको पता ही नहीं चलता कब क्या हो गया। The production is continuous, production is going on. ये इस बात को मैंने इसलिए आपके सामने कहा है कि ये बेसिक मुद्दा है पूरे विश्व का। बस हो गए, क्यों हो गए, किस लिए हो गए, कैसे हो गए, कोई नहीं, कोई उसमें प्रेम तो है ही नहीं। वो लोग, उसका जो प्रोडक्शन का जो बेस है वो प्रेम नहीं है, वो लव नहीं है, वो तो बस ऐसे ही पैदा होते जा रहे हैं। इसीलिए राम नहीं निकल रहे हैं, इसीलिए कृष्ण नहीं निकल रहे हैं। शंकराचार्य जी कौन है? आदि गुरु शंकराचार्य जी की कहानी पढ़िए ना आप। जब वो मंदिर में जाते हैं, मंदिर में जाकर भगवती जी कहते हैं माँ मुझे दूध, दूध खीर खिला तू, मैं, मैं यहाँ से उठूंगा नहीं जब तक खीर और दूध नहीं खिला देगी, जब तक तू मुझे स्तनपान नहीं कराई। भगवती त्रिपुरा साक्षात प्रकट होकर उनको स्तनपान करा देती हैं आदि गुरु शंकराचार्य। उन्होंने लिखा इस द्रविड़ बालक को भगवान माँ तूने अपना साक्षात स्तनपान कराया है तो मेरी तो लव चाइल्ड हुए ना। कोई भगवती त्रिपुर सुंदरी ने थोड़ी स, स, समागम करके उनको पैदा कर दिया था आदि गुरु शंकराचार्य जी को, नहीं कर दिया। Who is Ganesh?
Who is Kartikeya? भाई कार्तिकेय को तो गंगा जी ने भी पाला है और, और मातृकाओं ने भी पाला है मिलके, 24 मातृका जो भी है उनने मिलके पाला है। He is the love child. Ganesh ji के लिए तो भगवती ने पूरे संसार को रोक के रख दिया था, क्योंकि शंकर जी को मालूम ही नहीं था कि किसके पुत्र हैं, उनको बाप को तो मालूम ही नहीं था किसके पुत्र हैं। वो तो पर्व बिना शंकर जी के ही उन्होंने बना दिया था, लव चाइल्ड बना दिया था अपना। और उसके लिए तो पूरे गणेश जी के लिए तो पूरी दुनिया से लड़ गई थी, वो पूरे विश्व से लड़ने के लिए तैयार हो गई थी। तो एक है तो ये लव चाइल्ड है, और ये सारी सृष्टि सिर्फ लव चाइल्ड पे ही चलती है और किसी पे नहीं चलती है। आपको मैं ये जो ये स्पिरिचुअलिटी, ये तो लव चाइल्ड के अलावा किसी पे है ही नहीं। आप इस, आपको ये सब्जेक्ट मेरे जैसा गुरु ही उठा सकता है, कोई और गुरु इसको नहीं उठा सकता और न ही इसके बारे में आपको विवेचन करके बता सकता है। पर जो मैं बात कह रहा हूं, आप सारे ऋषि मुनियों को ले, who is Buddha, who is Lord Buddha, जिसे भी आप लॉर्ड कहते हो वो क्या थे? बुद्धा। बुद्धा की मां तो पैदा करते से 11 दिन बाद मर गई थी, उनकी बहन ने पाला पोसा बुद्ध को, तो बाद में राजा से विवाह हुआ। तो he is a love child, Buddha is a love child. वो प्रेम के प्रति, और उसके एक ही बच्चा हुआ, वो भी अप्सरा थी, वो एक बच्चा दिया और उसके बाद चली गई, मर गई, डेथ हो गई उनकी। और उसके बाद वो जो बने, तो जब बुद्ध पैदा हुए तो उनकी माँ चली गई, तो उनके पिता ने ऋषियों को बुलाया कि भाई आप लोग आइए, ये मैं आपको श्रीविद्या की बातें इस पे ये, ये सारी श्रीविद्या से, क्योंकि ये कुल विद्या है, ये एक ऐसी कुल विद्या है जिसके श्रीविद्या होती है। तो इस बात से आने से पहले एक बात और बता देता हूं आपको। मेरी माँ ने, मेरी माँ एक ही बात कहती थी कि मेरे 4 संतानें हुई, मैंने 4 बार गर्भ धारण किया और चारों संतानें जीवित नहीं, और चारों संतान हम चारों भाई बहन आज जीवित हैं। मेरे माता, मेरी माँ भी नहीं है, मेरे पिताजी भी नहीं है, उन्होंने अपना जीवन काल पूरा करके चले गए। ये कुल का मतलब ये होता है कि अपना जीवन काल पूरा करके चले गए, उनको कभी कोई मिसकैरेज नहीं हुआ मेरी माँ को, या कोई 6 महीने का बच्चा हो के गर्भपात हो गया हो, या 3 महीने में हो गया, 2 महीने में, 1 महीने में हो गया। उन्होंने 4 बार गर्भ धारण किया, 4 संतानों की उत्पत्ति की और चारों संतानें माता पिता के सामने जीवित रहीं। नहीं तो ये कुल विद्या है, यही श्रीविद्या है, शुद्ध विद्या है कि आपके बच्चे आपके सामने, नहीं तो कितना विडंबना है। आप देखिए कि अगर बच्चे माँ बाप के सामने मरे तो माँ बाप को की छाती कितनी फट जाएगी। माँ बाप चले गए, बच्चों ने माँ बाप को कंधा दिया, माँ बाप ने बच्चों को कंधा नहीं दिया। ये श्री, ये जो मैं आपको बार बार कहता हूं, मेरे श्रीविद्या के वीडियो, वीडियो देखो, क्योंकि आप संतान उत्पत्ति, पूरा संसार संतान उत्पत्ति कर रहा है ना, संतान बच्चों को, को पैदा कर रहा है ना, बच्चों के लिए सारा कुछ कर रहा है, पर संतान उत्पत्ति तो कर रहा है, पर उसके लिए आपके 7 पीढ़ियों में मैंने बार बार कहा कि श्रीविद्या की उपासना क्यों? श्रीविद्या की उपासना इसलिए कि आपकी 7 पीढ़ियों में क्या चाहते हो आप? सिर्फ नौकर, सिर्फ नौकर ही नौकर पैदा होते रहे, सिर्फ गुलाम ही गुलाम पैदा होते रहे, सिर्फ अधकचरे अधकचरे पैदा होते रहे, सिर्फ क्रिमिनल्स क्रिमिनल्स पैदा होते रहे।
क्यों आपकी सात पीढ़ियों में कोई ते-, सचिन तेंदुलकर नहीं निकलता? बच्चे तो हो रहे हैं सात पीढ़ियों से, पता नहीं पचास पीढ़ियों से हो रहे। क्यों आपकी सात पीढ़ियों में कोई शिवाजी महाराज नहीं निकलता? क्यों आपकी सात पीढ़ियों में कोई महाराणा प्रताप नहीं निकलता? कोई लता मंगेशकर क्यों नहीं निकलती? कोई, अ, अब्दुल कलाम आज़ाद क्यों नहीं निकलता? कोई कपिल देव क्यों नहीं निकलता? आपकी जो अपनी फील्ड में नंबर वन हो, कोई आपका top class politician, top class, um, personality, top class hero heroine, कोई दिलीप कुमार क्यों नहीं निकलता आपकी सात पीढ़ियों में? दिलीप कुमार तो छोड़िए, एक छोटा सा जूनियर आर्टिस्ट भी आपकी सात पीढ़ियों में नहीं निकलता। क्यों नहीं निकल रहा है? कोई वॉरियर नहीं निकल रहा है, क्यों नहीं? आप देखिए कोई जो भारत के लिए, ए, ऐसा कोई ओलंपियन निकलता है आपकी सात पीढ़ियों में जो भारत को एक कांसे का पदक भी दिला दे आपकी दस पीढ़ियों में? आप उतना ही खर्चा कर रहे हो, उतना ही खिला पिला रहे हो, उतना ही फूंक रहे हो सब कुछ अपने बच्चों के ऊपर, पर अगर उसमें मंगोल चाइल्ड पैदा हो रहे हैं, क्रिमिनल्स पैदा हो रहे हैं, उसमें शराबी कबाबी पैदा हो रहे हैं, उसमें जुआरी पैदा हो रहे हैं आपकी सात पीढ़ियों में, चाकू छुरी लेके जेल, जेल, जेल यात्रा करने वाले पैदा हो रहे हैं आपकी सात पीढ़ियों में, तो क्या मतलब है? जो, जो आपका वंश ट्री है, दिस इज द ट्री, और ये वंश ट्री धीरे धीरे बढ़ेगा। अगर आपके वंश ट्री में ये चीज़ें नहीं निकल रही हैं तो फिर आपके, आपके शहर में कोई नहीं निकलेगा, आपके कस्बे में कोई नहीं निकलेगा, आपके गांव में कोई नहीं निकलेगा, आपके राष्ट्र में कोई नहीं निकलेगा और आपके कॉन्टिनेंट में भी कोई नहीं निकलेगा। ये सब कॉन्टिनेंट में जो विश्व की सबसे ज़्यादा जनसंख्या है कहाँ है? एशिया महाद्वीप में है। चाइना, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, कचरा यहाँ पे सिर्फ कचरा, बर्मा फर्मा, ये श्रीलंका विलंका मिला के यहाँ पे दो तिहाई जनसंख्या यहाँ पर है। समझिए आप। वहां पे दो सौ, दो सौ करोड़ चाइना में पड़े, सौ दो सौ करोड़ इंडिया में पड़े हुए, ऐसे पच्चीस पचास सौ सौ करोड़ आसपास कचरा पत्ती रोज बच्चे पैदा होते हैं। पर उसमें है क्या, उनमें वो क्या है, वो कर क्या रहे हैं, वो क्या करेंगे, उन्होंने कौन सा नाम कमा लिया, उन्होंने कौन से, ए, सारी चीजें कर ली। जब मणिद्वीप का वर्णन होता है तो मणिद्वीप के वर्णन में कहा जाता है सेल्फ इल्यूमिनेशन, स्वप्रकाशित। मणिद्वीप में भगवती त्रिपुर सुंदरी का जो दीप है उसमें अगर एक तितली भी उड़ रही, उड़, उड़ रही है तो स्वप्रकाशित है। एक अगर उसके अंदर पक्षी भी उड़ रहा है तो स्वप्रकाशित है। एक रत्न है तो वह भी स्वप्रकाशित, अंदर से उसके प्रकाश निकल रहा है। अगर एक वहां पे कोई पेड़ वृक्ष भी लगा हुआ है तो वृक्ष भी स्वप्रकाशित है, वनस्पतियां भी स्वप्रकाशित है। जैसे हमारे यहाँ तो एक संजीवनी की बात होती है, मात्र की संजीवनी में से अंदर से प्रकाश निकलता था जिसको ढूंढने हनुमान जी गए थे। पर मणिद्वीप में तो कोई भी चीज, वहां पे जो चीज स्वप्रकाशित नहीं है वो निषिद्ध है। जिसने सेल्फ इल्यूमिनेशन नहीं कर लिया उसका मणिद्वीप में इल्यूमिने, वो मणिद्वीप में वो हो ही नहीं सकता। वहां पे अगर पशु भी है तो स्व, वहां पे गाय के सींग भी स्वप्रकाशित हो रहे हैं, अगर कामधेनु भी तो स्वप्रकाशित हो रही, कल्प वृक्ष है तो स्वप्रकाशित हो रहा है। उसको किसी और, किसी अन्य से प्रकाश लेने की जरूरत नहीं है, उसके अंदर से स्वप्रकाश आत्म प्रकाश फूट रहा है, वो स्वयं एनलाइटेंड है। इसलिए वहां पे बिजली, अब जब हमारे यहाँ बिजली गोल होती है तो हम लोग क्या करते हैं, हम घर में एक छोटी सी मोमबत्ती, छोटा सा दिया जला ले, टार्च ले आते हैं कि भाई लाइट चली गई, चलो टार्च की रोशनी से हल्का सा करें, सारी चीजें देखें। क्यों? क्योंकि छोटे प्रकाश से ही हमको, जो प्रकाश हम त्याग चुके हैं उसको भी हम ढूंढते छोटा सा, चलो इससे काम चला लेते हैं।
अभी बिजली चली गई, थोड़ी देर में आएगी, जब तक हम एक दिया या मोमबत्ती जला के काम चला लेते हैं। पर मणिदीप में कभी भी बिजली नहीं जाती। इसलिए बिजली नहीं जाती क्योंकि वहां से अंदर से हर आदमी, हर एक एक कण स्वप्रकाशित है, आत्म प्रकाशित है। अब हमारे पास तो बहुत सारे रत्न होते हैं, पर उन रत्नों में, मणियों में वही चीज़ सबसे सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है जो भगवान श्री प्रभु Shree Krishn के पास समयंतक मणि थी। तो वो समयंतक मणि द्वारका में रख देते थे अपने महल में, तो पूरा महल उनका आत्म उस मणि के प्रकाश से निकल के लाइट में हो जाता था। वो स्यमंतक मणि कहलाई है कि जो भगवान Shree Krishn के पास रही उन्होंने वहां पर रख दिया, तो उससे सारा सब कुछ स्वप्रकाशित हो जाता था, आत्म प्रकाश हो जाता था, उसमें से प्रकाश निकलता था। तो ऐसे मनुष्य हैं, ऐसी चीजें हैं, तो ये आत्म प्रकाश, सेल्फ इल्यूमिनेशन निकलता है। तो क्या हम ऐसी किसी भी व्यक्तित्व या किसी भी ऐसे व्यक्तित्व को खोज पा रहे हैं जो सेल्फ इल्यूमिनेटेड हो? एक जो सिस्टम है आपका, एक जो सो कॉल्ड विवाह का सिस्टम है, एक शादी का सिस्टम है, एक मैरिज का सिस्टम है, एक्स वाई जेड संतान उत्पत्ति का सिस्टम है, जो है, इन सिस्टम से कचरा निकल रहा है ना। बेरोजगारी भगवान का then नहीं है, आप मेरी बात को सुनिए। रोग बीमारी ईश्वर की बिल्कुल then नहीं है, गंदगी ईश्वर की देन नहीं है, पूरे पृथ्वी को खोद के रख देना, पृथ्वी प्रदूषण ईश्वर की देन नहीं है। ये जितनी भी समस्याएं आप देख रहे हो, मारा मारी पैसे के लिए, रोटी के लिए, एक एक चीज के लिए मारा मारी देख रहे हो, ये भगवान और ईश्वर की दी हुई देन नहीं है। ये हमारा ये हमारा जो जिसे कहा गया ना, वंश वृद्धि के लिए औलाद पैदा करते जाओ, हमारी हम ज़्यादा मुसलमान हो जाएंगे तो हमारा राज हो जाएगा, उसके लिए बच्चे पैदा करते जाओ। मैं बहुत साफ और स्पष्ट बात बात करता हूँ, हम ज़्यादा हिंदू हो जाएंगे तो हम भी ज़्यादा बच्चे पैदा करो। और कुछ ने कहा दर शराब पी के बच्चे पैदा, हर रोज़ एक बच्चा पैदा कर रहा है, हमारे घर में दस लड़के होने चाहिए, गाँव वालों की ठेठ सोच होती है, इसलिए बच्चे पैदा करते जाओ, वो किसी काम का नहीं है। ये पॉइंट आउट चीज़ है कि आपकी जो लाइफ की पूरी इन्वेस्टमेंट है, एक आदमी कमाता है, अगर मान लो एक आदमी अपने जीवन में पाँच करोड़ रुपए कमाता है तो पाँच करोड़ कमाता है, पर मैं आपको बोलता हूँ पाँच करोड़, सवा पाँच करोड़ रुपए उस पर वो खर्चा करता है। पच्चीस जो जो मैंने पच्चीस लाख एक्स्ट्रा बताए वो भी खर्चा करता है अपनी अपने अपने कुल और खानदान के ऊपर। वो किसी को दान देना ये बहुत डिवाइन बात है, पेड़ पौधे लगाना, किसी का अच्छे कार्य में करना, मंदिर का निर्माण करना, धर्मशाला, ये तो डिवाइन काम है। या किसी को charity is a very divine job, वो हर कोई थोड़ी करता है, कोई नहीं करता। वो सिर्फ अपने परिवार, अपने वंश और अपने घर गृहस्थी पर और अपने ऊपर खर्चा करते हैं लोग बाग। पाँच करोड़ कमाते हैं, सवा पाँच करोड़ का खर्चा होता है उनका पूरा जिंदगी का। वो पच्चीस लाख एक्स्ट्रा छोड़ के जाते हैं। वो किस पे खर्च करते हैं? वो अपनी फैमिली पे खर्च करते हैं, अपने कुटुंब पे, अपने कुल पे, अपने शादी ब्याह में, दुनिया भर के इलाज, बीमारी, मकान वकान बनाना, ये करना वो करना, वो जो पूरा ऑन ऑन एंड एवरेज उनका खर्चा वो अपने गिने चुने लोगों पे होता है।
और उसके बाद रिजल्ट क्या है? क्या रिजल्ट है? जीरो। वो किसी काम के नहीं होते। वो अपने माँ बाप का भी मरने से पहले अंगूठी निकालते हैं हाथ से, अंतिम संस्कार करने से पहले। देखा हमने कोरोना काल में क्या क्या हुआ है। वो कुल में कुछ निकल ही नहीं रहा है ना। आप अगर मेरे पास आओगे, माता जी के पास आओगे और बोलोगे माता जी मेरे ये काम कर दो, और माता जी का दो सौ काम करेंगे और एक काम मैं नहीं कर पाया, आपके गुरुजी नहीं कर पाए, तो आप मुझे गाली दोगे। निन्यानवे की एक नहीं किया। और आप जो पूरी जिंदगी पूरे वंश में, पूरे कुटुंब में सात पीढ़ियों से उनके लिए चोरी कर रहे हो, डकैती कर रहे हो, भ्रष्टाचार कर रहे हो, झूठ बोलते हो पैसा कमाने के लिए, सब धत्कर्म करते हो, नकला नकली सामान बेचते हो, जितने पाप पाखंड होते हैं सब आप पैसा का अपने परिवार को पैसा कमाने के लिए करते हो। हर हमको पैसे, पर वो पैसे का उपयोग क्या, what is the use, क्या निकला, क्या है सामने? एक अति सौंदर्य निकल आया आपके, बहुत सुंदर कोई स्त्री पुरुष आपके परिवार में निकला? मैं तो नहीं देखता निकलता कोई। कहाँ निकलते हैं बताइए, कि जो लोग देख ठिठक जाए, खड़े हो जाए कि क्या ब्यूटी है, क्या सुंदरता है, खड़े हो जाए, ऐसा कोई निकल आए कोई? मैंने कहा ना, एक हिंदुस्तान को एक ब्रॉन्ज मेडल भी दिला लाए, ऐसा आपके सात पीढ़ी में कोई निकल पाता है? इस पे आपने कभी ध्यान दिया? आप मकान पे ध्यान देते हो, आप मर्सिडीज पे देते हो, आप कलर कॉम्बिनेशन मिला के बैठते हो मकान का बनाने के लिए, पर जो आप, जो आपके घर में पैदा हो रहे हैं, जो आपके वंश में निकल रहे हैं, वो, वो, वो हैं क्या? What they are, वो क्या इन्वेंशन करते हैं, वो क्या खोज करते हैं, वो क्या किसी को खिलाते हैं रोटी? वो कुछ नहीं करते। वो खाते हैं बैठ के और फूकते हैं और दिन भर आपको कष्ट देते हैं। इसीलिए श्रीविद्या की उपासना ये कुल है। मैंने कहा The love Child. आपको एक बहुत बड़ी बात बताता हूं और सच्ची बात बता, मैं झूठ वूठ नहीं बोलता। जब माताजी गुरुजी के पास पहुंची तो गुरुजी ने एक बार, हाँ, because we have lot of telephonic discussion with Guruji, हमारा गुरुजी से टेलीफोन में बहुत बात होती थी। तो गुरुजी ने कहा कि मैं अपने गुरु से प्रे कर रहा था कि ये मुझसे दीक्षा ले ले, ये साधना बैठी है, इसको कहा कि मैं अपने गुरु से प्रे कर रहा था। और कितनी बड़ी बात है, आप इस बात की, इसमें कोई महिमा, हम इनका महिमा मंडन है, मेरा महिमा मंडन है, इसके त, इसके तर्क, इसके तथ्य में जाइए कि उन्होंने कहा कि मैं अपने गुरु से प्रे कर रहा था कि साधना मुझसे दीक्षा ले ले। इसलिए नहीं कि साधना बहुत सुंदर है या साधना बहुत पैसे वाली है, no, not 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 not. Nikhileshwar जन जैसा महाव्यक्तित्व तो परम ब्रह्मज्ञानी इस सो कॉल्ड चीजों के लिए अब अपने गुरु से ये प्रे नहीं करेगा कि साधना जी मुझसे दीक्षा ले लें। उन्होंने देख लिया था, उन्होंने सेल्फ इल्यूमिनेशन देख लिया था, उन्होंने त्याग देख लिया था, उन्होंने प्योरिटी देख ली थी, उन्होंने ये चीज देख ली थी कि अगर ये श्रीविद्या युक्त स्त्री मेरी मेरे कुल में आ गई, मेरे गुरु कुल में आ गई, गुरुकुल कहा जाता है, मेरे गुरु के कुल में आ गई, गुरु श्रृंखला में आ गई, जो अभी अभी मैं देख रहा था क्लिपिंग किसी ने डाल रखी थी फेसबुक पे, तो वो मेरे गुरुकुल में आ गई, मेरे आ गई, तो ये लाखों लोगों का उद्धार कर देगी। ये इतनी डेडिकेटेड होकर काम करेगी, मेरे नाम पे नोट नहीं खाएगी, मेरे नाम पे चिंदी चोरी नहीं करेगी, मेरे नाम पे इसको बिल्डिंग बनाने की तैयारी नहीं करनी पड़ेगी, मेरे नाम पे ये भ्रष्टाचार नहीं करेगी, या मेरे नाम पे ये कुछ भी ऊट पटांग नेगेटिविटी नहीं फैलाएगी। जहां भी जाएगी मेरी खुशबू फैलाएगी, मेरे नाम पे बदबू नहीं उड़ाएगी।
वो एक गुरु होता है, उसकी सोच होती है। और उन्होंने कहा कि मैं प्रार्थना कर रहा था अपने गुरु से कि मुझसे दीक्षा ले ले, और जैसे ही इसने दीक्षा ली, उन्होंने वो उनके उनके जीवन, उनके चेहरे पे एक इतना सेटिस्फैक्टरी और इतना कंटेनमेंट आ गया कि just she he has got a love child. उनने तो बच्चे बच्चे पैदा करके तो बहुत सारे रखे थे, मैंने कि वो मैं वो उनका व्यक्तिगत विषय मैं उस पर कमेंट नहीं करता। बहुत सारे बच्चे पैदा करके उन्होंने बायोलॉजिकल चाइल्ड रखे थे, वो उनको मुबारक हो, वो जाने उनके उनकी संतान उनकी वो जाने, वो उसमें वो मेरा विषय नहीं कमेंट करने का। पर एक गुरु जो निखिलेश्वरानंद जैसा गली गली कूचे कूचे शहर शहर भटक रहा है, ट्रेनों में जा रहा है, इधर जा रहा है, उधर जा रहा है, इसको दीक्षा दे रहा है, उसको दीक्षा दे रहा है, यहाँ बैगन की सब्जी खा रहा है तो आलतू फालतू जिनकी शकल नहीं देखनी चाहिए उनके मुंह देख रहा है। क्यों? क्योंकि खोज होती है लव चाइल्ड की। और जिस दिन लव चाइल्ड उनको मिल गया, साधना के रूप में लव चाइल्ड मिल गया, उन्होंने कहा ये मेरी पुत्री है, ये मेरी बेटी है, ये मेरी ऋषि पुत्री है। मंच पे चिल्लाकर उन्होंने ये बात को कही। और आज वही लव चाइल्ड सदगुरु स्वामी निखिलेश्वर नाम महाराज जी का नाम रोशन कर रही है। कभी पैसे के लिए कमी नहीं करेगी। अगर मैं ये Nikhildham बनाकर मैं मैं उसी की दम पे चला, मेरे कहा भाई तू बन भी कर तो रही है, पर तू तो कभी ज़रूरत पड़े तो मैं तो बहुत बहुत अखड़ा आदमी के सामने हाथ नहीं फैलाऊंगा, पर तू पीछे से स्टेप बन के खड़ी रहना तो मैं संभाल लूँगा सारी चीज़ें। तो वो इस बात को तैयार थी। तो ये लव चाइल्ड होते हैं। ये लव चाइल्ड नहीं हो तो सृष्टि में लव चाइल्ड ना हो तो सृष्टि कचरा हो जाए। वैसे भी सृष्टि ये बायोलॉजिकल संतानों की वजह से कचरा हो। एक सन्यासी जिसने घर छोड़ दिया, परिवार छोड़ दिया, बीवी बच्चे छोड़ दिए, माँ बाप छोड़ दिए, अपना नाम पता छोड़ दिया, चला गया संसार में, साधु बन गया, पर वो भी अपने शिष्य के लिए रो देता है, अपने शिष्य के लिए पीछे पीछे दौड़ता है अपने शिष्य के। अरे मेरा शिष्य है, चलो को, कोई अब जो जो बाल ब्रह्मचारी हो गया, अब क्या शंकराचार्य जी तो बाल ब्रह्मचारी थे ना, अभी भी जो सदगुरु शंकराचार्य जी हैं, स्वरूपानंद जी परम श्रद्धे, वो तो बाल ब्रह्मचारी है ना, पर फिर भी अपने शिष्यों के लिए कितना मेहनत करते हैं। <coughs> कोई उन्होंने शादी करके बच्चे थोड़ी पैदा कर लिए, बट लव चाइल्ड हैं, जिनको दीक्षा दे के, जिनको लव दे के प्रेम के द्वारा उत्पन्न है, जो लव चाइल्ड हैं, उनके लिए गुरु अपना अपना सब कुछ झोंक देता है। अब जितने सारे देवता हैं, बृहस्पति क्या थे, बृहस्पति को, को सबसे ज्यादा कष्ट कौन देते थे? यही लोग देते थे, ये देवता लोग। इंद्र कभी सुनता था क्या बृहस्पति की? गुरु को तो कष्ट होता ही है, शुक्राचार्य को कष्ट होता ही है। शुक्राचार्य वो राक्षसों के गुरु हैं और ये देवता जी के गुरु बने हुए हैं। क्या कहते हैं, बृहस्पति देवता हमेशा उल्टा, जो जो बृहस्पति कहते हैं उसका देवता इंद्र हमेशा उल्टा काम करता है। फिर बाद में जब जूते खाता, लात जूते खाता है, फिर आके गुरु के पास बैठ जाता है। जाएंगे कहाँ? आएंगे तो गुरु के पास ही ना। फिर बृहस्पति जी काम करते हैं, क्योंकि लव चाइल्ड है, क्या करें, कहाँ फेंक दें इनको उठा के। वैसे ये हैं, क्या कहते हैं, तुम्हारे दैत्य हैं। उन्होंने उन्होंने कहा शुक्राचार्य, अरे भैया भंडासुर से मत लड़ो। भंडासुर को समझाया, अरे भैया त्रिपुर सुंदरी से मत लड़, काहे के लिए तू अपनी मट्टी पलित करवाने में, तेरा भंडासुर इतना प्रचंड असुर था कि पूछने वाली बात नहीं है, क्यों अब तू हार जाएगा। माना नहीं, जाके त्रिपुर सुंदरी से लड़ गया, सत्यानाश हो गया पूरी, सब मर मुरा गए सब असुर राक्षस। भंडासुर मार मार के भूसा बना दिया उन्होंने त्रिपुर सुंदरी ने। कितना समझाया शुक्राचार्य जी ने, कहा दुर्गा जी से तू लड़ने जा रहा है, सब शत्रुओं को समझाए, शुंभ निशुंभ चंडमुंड जितने बकवास लोग थे इनको समझाए, मत लड़ो दुर्गा जी से तुम, क्या तुम्हारी बर्बादी निश्चित, तुम मर जाओगे, मेरे पास मत आना। नहीं माने सब। गुरु की सुनता कौन है? गुरु की तो कोई नहीं सुनता। जब मर गए वहां पे दुर्गा जी से मरने लगे तो फिर इधर आके फिर पांव पकड़ लेते शुक्राचार्य जी के, प्रभु हमको बचाओ। तो गुरु को तो ये झेलना ही पड़ता है। इसमें आप जैसे माता जी कहती है आप लोग रजिस्ट्रेशन नहीं कर, जो भी करते हो अब जाने तो हटाओ, पर हम लोग ये समझ के भूल जाते हैं लव चाइल्ड तुम लोगों को, अरे चलो ढीठ बच्चे हैं यार, माँ बाप चिल्लाते हैं पढ़ो पढ़ो, नहीं पढ़ते तो एक दिन माँ बाप कहते हैं ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी, पढ़ना है पढ़ो, मैं जितना होगा मैं तुम्हें खिला पिला दूंगा, और क्या करेंगे। तो ये एक गुरु शिष्य परंपरा लव चाइल्ड पे चलती है। आप हमारे प्रेम के से उत्पन्न हुए हो। ये लव चाइल्ड की परिभाषा जिस दिन समझ लोगे उस दिन सनातन धर्म को समझ लोगे। नहीं न तो गणेश को समझ पाओगे, न कार्तिकेय को समझ पाओगे, न शिव जी को। भर भैरव का मतलब होता है भरव, भरण रमण वमन। भैरव भरण मतलब खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ। रमण का मतलब न मौज मजे करो, डिस्को करो, नाच करो, गाओ पियो, घूमो फिरो, टीवी देखो, मोबाइल देखो, अच्छे कपड़े पहनो। और वमन का मतलब उगलो, जैसे चिल्लाते रहते हैं ना तुम लोग, हमारा ये काम नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, गाना गाओ, नाचो गाओ, हल्ला मचाओ, शोर मचाओ। तो इससे भ र व, इससे बना भैरव। और ये शिव जी के नीचे की एक स्टेज है। और शिव जी सबसे ज्यादा विश्वास भैरवों पे करते हैं। और भैरव कौन है? भैरव जो है जितने शिव जी के लव चाइल्ड है। अब जितनी भी शिव जी की स्त्री उपासिकाएं हुई हैं, उन्होंने शिव जी से उपासना करके हमें आपके जैसा पति चाहिए, हमें आपका अंश चाहिए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आपके पुराण कह रहे हैं, मेरी तरफ से कहीं भी कोई ऐड नहीं है। तो उनसे जो जो शिव जी के अंश से जो उत्पन्न हुए हैं, चाहे वो जलंधर हो, चाहे वो क्रोध भैरव हो, संहार भैरव हो, ये उन्माद भैरव हो, दुनिया भर के छप्पर कपाली भैरव हो, ये हो हविभक्ष भैरव हो, ये जितने भी हैं, ये जो भैरव उत्पन्न हुए हैं, ये शिव जी से जिनका भी जो भी रहा है, तो उनके ये लव चाइल्ड हैं ये। इसीलिए ये हर जगह बैठे, इन्हीं को सौंप दिया शिव जी ने, जाओ तुम लोग पूजा वूजा खाते रहो बैठ के, हर हर जगह जाओ, पहले भैरव जी की पूजा करो फिर मंदिर में घुसो। महाकाल में घुसना तो पहले भैरव जी को पूजो फिर महाकाल के अंदर जाओ। तो कैसे जाओगे आप महाकाल के, जब तो भैरव जी जाने ही नहीं देंगे आपको अंदर, वो बाहर ही बैठे हुए हैं, छेक के बैठे हुए हैं। तो ये these are the love child जो उत्पन्न हुए हैं और इनके ऊपर एक प्रेम होता है, एक शिष्य और गुरु शिष्य परंपरा सिर्फ भारतवर्ष में है। वो भारतवर्ष में इसीलिए अध्यात्म हमेशा फला फूला चला फिरा और आज भी चलता फिरता है, क्योंकि गुरु को अपने लव चाइल्ड को देखना ही पड़ेगा, अपने लव चाइल्ड के पीछे मेहनत करनी ही पड़ेगी, अपने लव चाइल्ड के लिए सब कुछ करना ही पड़ेगा। और जितने भी विश्व में जितने भी जो भी हुए हैं top class, they are love child of someone.
वो किसी न किसी के प्रेम, प्रेम के द्वारा उत्पन्न पुत्र और पुत्रियां हैं। They are the love childs, और उन लव चाइल्ड्स के पीछे ही काम होता है। मैं आपको अपनी बात बताता हूँ। मेरी माता ने मुझे उत्पन्न किया। मेरी दादी जो थी, मेरी माँ बहुत एडवांस थी, वो उस ज़माने में भी जीन्स पहनती थी, बहुत बड़े घर की थी और अपना पहनती थी वो, उन्होंने कभी बच्चों पर ध्यान नहीं दिया। पर जो मेरी दादी थी, सगी दादी नहीं, मतलब मेरे जो दादा थे, दो, दो चार भाई होंगे, तो उनमें से एक की पत्नी थी जो चौदह साल की उम्र में विधवा हो गई थी, एट एन एज ऑफ फोर्टीन। वो बहुत पुराना जमाना छपरा की थी, तो वो चौदह साल की उम्र में विधवा हो गई। वो जमाने बड़े विचित्र थे, क्षत्रियों का परिवार था तो शादी दूसरी होती नहीं थी, सब कचरा काम था यहाँ पे इस देश में। तो उन्होंने मुझे पाला, मतलब उन्होंने, उनका मैं लव चाइल्ड हूँ। उन्होंने मुझे, मेरे को, वो मेरी माँ तो को क्या गोद में लेगी, वो तो रईस बड़ी परिवार, बड़ी फैमिली की थी, तो वो दादी हमेशा गोद में खिलाती थी। इसमें जब मेरे को यहाँ तक याद है कि अगर मैं स्कूल जाता था तो मेरे स्कूल के बाहर बैठी रहती थी, और वो स्कूल में बाहर डब्बा खिलाने के लिए मैं बाहर आऊँ तो मुझे डब्बा खिलाए, फिर मुझे वहाँ से स्कूल से लेकर आए, स्कूल में घर में ले आए, कोई मार दे तो उसकी हड्डी पसली तोड़ दे, वो कोई मुझे छू नहीं सकता था कोई बच्चा। तो ये होते हैं लव चाइल्ड। तो जब वो जा रही थी भोपाल से, तो मैं दौड़ स्टेशन पर थी तब तक तो मैं बीस साल का हो गया होऊंगा, तो मैं उनको छोड़ने गया, तो मैंने उनके लिए चप्पल जूते सब लेकर गया, दे तो रोने लगी यहाँ और आशीर्वाद देकर गई। फिर उसके बाद वो लौटी नहीं, वो चली गई अपने यूपी गाँव में वापस चली गई। तो जो लव चाइल्ड होते हैं, केयरिंग चाइल्ड होते हैं, वो किसके द्वारा ही पालित होते हैं? अब ये तो कृष्ण भगवान के साथ भी है। कृष्ण भगवान को पाला तो यशोदा ने है ना, पूरी जिंदगी तो ये यशोदा ने कभी भी कृष्ण भगवान को नहीं डांटा, कभी भी कितनी भी गोपियों ने, ग्वालनों ने, जितने भी एक्स वाई जेड लोगों ने कितनी भी उनकी शिकायत की, उन्होंने हमेशा कह दिया नहीं तुम सब गलत हो, मेरा कृष्ण ठीक है। इतना माना। जे कृष्णामूर्ति क्या थे? He is nothing. वो क्या थे जे कृष्णामूर्ति? वो तो अगर उनकी तो पैदा होते थे उनकी माँ मर गई थी थोड़े दिनों बाद। द मास्टर जिनके बारे में लिखता हूँ, एनी बेसेंट एक एंग्लो इंडियन महिला थी, एक, एक, एक ब्रिटिश महिला थी जो इंडिया में आ गई थी और जिसका संसद वंसद में सब जगह नाम था, बहुत बहुत ही ऊंची उस जमाने में समझ लो कि बहुत हाई फाई थी उस जमाने की। वो इनको, उन्होंने इनको एडॉप्ट किया और इनको एडॉप्ट करने के लिए उन्होंने वकालत सीखी और कोर्ट से केस लड़ा। इनके पिताजी खिलाफ थे पर वो इनको कोर्ट से केस जीत गई, ये भी उनके साथ चले गए। और पूरी जिंदगी में कृष्णामूर्ति जी ने जब क्या कहते हैं फाउंडेशन ये छोड़ दिया थियोसॉफिकल सोसाइटी वोसाइटी, पर वो एनी बेसेंट ने कृष्णामूर्ति जी का साथ कभी नहीं छोड़ा, न कभी उन पर डाउट किया। उन्होंने कहा he is a god, he is a son of God, और कभी साथ नहीं छोड़ा। जीवन के अंतिम समय तक कृष्णामूर्ति जी के साथ खड़ी रही, बिल्कुल माँ के रूप में। और आखिरी में भी ये सोचती रही, जो इनको 600 एकड़ का जो वहाँ पे यूएसए में मिला था, 600 एकड़ जमीन यूएसए में कृष्णामूर्ति जी कहाँ से लेते, उनको खाने को रोटी नहीं, पूरे एनी बेसेंट ने खरीद के दी थी।
क्योंकि he is, he is a love child of Annie Besant. Annie Besant के लव चाइल्ड थे, इसलिए उनको सारी चीजें मिली, सारी बातें हुई, सारी स्थितियां बदली। तो ये जो श्री विद्या है, ये परा विद्या है, ये वंश की विद्या है, ये शुद्ध विद्या है। और इस शुद्ध विद्या में ऐसे ही प्राप्त। अब कई बार लोग आते हैं, एक शब्द है शक्तिपात। अब शक्ति, शक्ति और उसमें जो पात, पात मतलब पतन, नीचे को गिरना, उसे कहते हैं पात। अब लोग सोचते हैं शक्तिपात दीक्षा तो कहीं ऐसा, ऐसा बिजली का झटका लगेगा या सर पे एक डंडा लगने की आवाज आएगी या चटाक चुटुक होगा। क्या है, मूर्ख गंवारों का देश है तो कुछ समझते ही नहीं शक्तिपात। शक्ति का मतलब शक्ति का पतन, शक्ति का स्खलन, जिसे कहते हैं शक्तिपात। अब आपकी जैसे दीक्षा होती है तो लोग से दीक्षा कैसे होती है? अरे भाई, जैसे आप मुझसे दीक्षा लेते हो, आप आते हो, मैं आपको स्पर्श करके शक्ति का पात करके आपको दीक्षा देता हूँ, आपको लव चाइल्ड बनाता हूँ, वैसे मेरी और माता जी की भी किसी, किसी जमाने में निखिलेश्वरन के सामने जमीन पर बैठ के दीक्षा हुई है, और बड़े गुरु जी की कर, धर्म सम्राट करपात्री जी महाराज जी के सामने बैठ के वैसे ही दीक्षा हुई है, और करपात्री जी महाराज जी की भी आज शंकराचार्य जी के सामने बैठ के वैसे ही दीक्षा हुई है, वैसे ही बुद्ध की भी दीक्षा हुई है, और बुद्ध ने भी ऐसे उकड़ू बना के लोगों को दीक्षा दी है। दीक्षा ऐसे ही दी जाती है। ये जो किताबें पढ़ लेते हो, ये सब पढ़ लेते हो, इससे जो तुम हवाबाजी सीखते हो, ऐसे ही होती है। हमने जब मैं आज तुम लोग कभी कभी तुम लोगों को दीक्षा देते, नए बच्चे आते हैं, सामने बैठते हैं पीताम्बर ओढ़ के, कैसे दीक्षा देंगे उनको हम? जैसे मैं तुमको स्पर्श करके दीक्षा देता हूँ, वैसे ही तो मेरे गुरुजी ने भी दी है ना, वैसे ही तो माता जी की भी दीक्षा हुई है ना। ऐसा थोड़ी गुरु जी ने डंडा मार के दीक्षा दी है या गर्दन को गोल मरोड़ मरोड़ के दीक्षा दी है। तो मूर्खों जैसी बातें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसी दीक्षा माता जी की हुई है वैसी मेरी हुई है, वैसी आपकी भी होती है। ऐसे ही लव चाइल्ड का क्रिएशन होता है। और ये लव चाइल्ड जो बड़े गुरु जी के आज कहा ना कि कितनी बड़ी बात की उन्होंने कि ये मुझसे दीक्षा ले ले। हम और कई लोग मुझसे कह देते हैं आप बहुत सेंटिमेंटल हैं, बहुत इमोशनल हैं, बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल होना, इमोशनल होना और बहुत ज़्यादा संवेदनशील होना, it is an advancement of nervous system. Nervous system का जब बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट होगा, जो जिसे कहते हैं तंत्रिकाओं का एडवांसमेंट होगा, तंत्रिकाएं बनेंगी जब, तो जब आप तांत्रिक कहलाओगे तो आपके नर्वस सिस्टम का एडवांसमेंट हो जाएगा। आपका नर्वस सिस्टम इतना एडवांस हो जाएगा कि आपका नर्वस सिस्टम यहाँ बैठे हो आप पीछे झरना बह रहा है उससे जाके जुड़ जाएगा। तो उसके लिए आपको highly sensitive, highly emotional, highly sentimental होना पड़ेगा। आप मक्का शिष्य इलाहाबाद में बैठा है और आप यहाँ बैठे हो, अगर आप इमोशनल नहीं हो, सेंटिमेंटल नहीं हो और संवेदन अति संवेदनशील नहीं हो, तो बताओ भाई, आप बैठे हो भोपाल में, वो बैठा है इलाहाबाद में, वो बैठा है लखनऊ में, वो बैठा है पहाड़ के ऊपर हिमाचल प्रदेश में, या वो बैठा है चंडीगढ़ में, या वो बैठा है कहीं और महाराष्ट्र के किसी कोने में बैठा हुआ है, उससे आपका कनेक्शन कैसे बनेगा? आपके नर्वस सिस्टम का एडवांसमेंट तो होगा, आपका नर्वस सिस्टम तो इतना एडवांस होना ही चाहिए कि आप उससे जुड़ो, और जब आप उससे जुड़ोगे तो आप उसका, आप जब वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है आपको यहाँ बैठे बैठे ही मालूम चल जाएगा। आप बैठे बैठे ही देख लोगे कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। आप यहाँ से बैठे बैठे देखोगे तो इमोशनल सेंटिमेंटल होना गुरु का बहुत ज़रूरी होता है और शिष्य का भी इसलिए बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ये जो अध्यात्म का विषय है ये सेंटिमेंट्स, इमोशन और इसी पे चलता है और किसी चीज़ पे नहीं चलता है।
इसी चीज़ के कारण कि हम जब होते हैं तो हम आ, आपको समझते हैं कि आप आप वहाँ क्या कर रहे हो, हम आपको फील कर सकते हैं, आपको सारी बातें आपकी महसूस कर सकते हैं। नहीं तो हम कैसे महसूस करेंगे, आप बताइए। माइंड इज इनफाइनाइट, मस्तिष्क ही इनफाइनाइट है और कुछ भी इनफाइनाइट नहीं है। अगर इनफाइनाइट है तो माइंड है, पर आपको उसमें एक दो बातें समझनी पड़ेंगी। सबसे बड़ी बात दिक्कत है कि हम शिष्यों को एक चीज का ध्यान रखते हैं, एक चीजों को देखते हैं कि आपका माइंड चोक ना कर जाए। What is thought? Thought is a thought is a something is, is that kind of matter which chokes the mind. आपके माइंड की चोकिंग कर देता है। अगर मान लो आपको किसी ने, थॉट क्या है, अगर मान लो आपको किसी ने गाली दे दी, अब आप दस दिन तक सोच रहे हो उसने मुझे गाली बकी, गाली बकी, उसने मेरा अपमान किया, अपमान किया, तो दस दिन तक आपका माइंड चोक्ड रहेगा। आप बस, क्योंकि आपकी जैसे नाली जाम हो जाती है ना, कि नाली में कचरा फंस जाता है तो पानी नहीं बहता, वो चोकिंग हो गई उसमें। वैसे ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम शिष्यों के साथ क्या है कि शिष्यों के माइंड चोक्ड हो जाते हैं। एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का माइंड चोक्ड हो जाता है, वो क्लियर नहीं होता कभी भी। क्यों? क्योंकि उसको कोई ना कोई बात तो ऐसी होगी, कोई अपमान कर देगा, कोई गाली दे देगा, या कहीं घाटा खा जाएगा, या कोई कुछ और कह देगा उसको, बस उसका माइंड चोक हो जाएगा, या वो डर जाएगा, उसका उसका माइंड चोक्ड हो जाएगा। और उसका माइंड, मैं आपको सच बता रहा हूं, मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा जिनका माइंड बीस बीस साल से चोक पड़ा हुआ है, कोई समस्या ही नहीं है उनको, पर चोकिंग हो गई उनके माइंड में। उनका माइंड जाम हो गया, नाली बीस साल से जाम पड़ी तो पानी बहेगा कैसे? पच्चीस साल तक, अब तो आधी जिंदगी तुम्हारा माइंड चोक्ड पड़ा हुआ था ना, बस यही सोचते रहे। अब अगर आपको शक हो जाए, अगर आपको कुछ वहम बैठ जाए, आपको ये वहम बैठ जाए कि इस मकान में भूत बैठा हुआ है, अब आपका माइंड चोक हो गया। एक थॉट आ गया, भूत बैठा है इस मकान में, इस मकान में रहते तो सारी दिक्कत होती है, इस मकान में रहते तो गड़बड़ होता है कुछ ना कुछ। अब वो पच्चीस साल तक मकान का ना सुख उठा पाए ना आप कुछ उठा पाए, क्योंकि माइंड तो चोक हो गया। अगर कोई भी वहम हो जाए, कोई शक हो जाए, अरे इधर से निकलने में अशुभ होता है, बस माइंड चोक हो गया। ये चोकिंग है जो आप समाज से जी रहे हो। समाज सिर्फ आपको, समाज और ये किदवंतियां और ये जो पढ़ रहे हो, ये सारी चोकिंग है। काली बिल्ली काट रास्ता काट गई तो अब कुछ बुरा होगा, अब कुत्ता भोग दिया रात को तो कुछ बुरा होगा, अब ये ये सपना देख लिया तो कुछ बुरा होगा, अब ऐसा होगा, ये आदमी की शक्ल देख ली तो कुछ बुरा होगा, अब ऐसा ये ग्रह काल आ गया तो कुछ बुरा होगा। ये जो आपने असंख्य चीजें बना ली है, इसने आपके मस्तिष्क के रोम छिद्रों को चोक कर दिया है। जब सबसे पहले पास आप गुरु के पास आते हो तो गुरु का यह काम है कि आपकी चोकिंग्स को हटाना। कुछ आपके माँ बाप चोक कर देते हैं आपका दिमाग, कुछ आपके रिश्तेदार चोकिंग कर देते हैं आपके दिमाग की। तो जो जिसे कहते हैं ना, सारा ये मस्तिष्क एक संपूर्ण छिद्रवान और उसको संपूर्ण पारदर्शी बनाने के लिए वो चोकिंग हटानी पड़ती है। वो कहते हैं कि सारे गुरु बुरे होते हैं, सारे गुरु पाखंडी होते हैं। अब आपका माइंड चोक हो गया और दस साल तक आप गुरु के पास आते रहोगे, गुरु चोर है, पाखंडी है, दुष्ट है, चरित्रहीन है, ये बस आपके दिमाग में भरी हुई बात है। वही उतने दस साल आपने गुरु साथ कुछ नहीं सीखा क्योंकि आपके माइंड की चोकिंग है।
दस साल तक आपसे गुरु को यही परखता कि गुरु जी ने मुझसे पैसा तो नहीं ले लिया, या गुरु जी ने मुझसे कुछ मांग तो नहीं लिया, या गुरु जी मेरा फायदा तो नहीं उठा रहे। इस चक्कर में आपका माइंड चोक्ड पड़ा हुआ है। जैसे आपके घर की नाली चोक पड़ी हुई है, आपका गटर चोक पड़ा हुआ है, वैसे वो बदबू करने लगता है माइंड। वो चोकिंग है, दैट इज द प्रॉब्लम. और गुरु एक चीज और देखता है, हम लोग एक चीज देखते हैं, व्हाट इज द ड्राइविंग. आपकी जो लाइफ है, आपकी कई तरह की लाइफ है, आपकी फैमिली लाइफ है, आपकी सोशल लाइफ है, आपकी पॉलिटिकल लाइफ है, आपकी क्या कहते हैं लव लाइफ हो सकती है, आपकी एजुकेशनल लाइफ हो सकती है, आपकी स्पिरिचुअल लाइफ हो सकती है, मिलियंस ऑफ वे आपकी आपके बच्चों के साथ रिलेशनशिप की लाइफ हो सकती है। ये ये लाइफ लाइन जो लाइफ चल रही है, ये लाइफ के पीछे what is the driving force, who is the driver, कौन सारथी है? मैं आप बहुत मुद्दे की बात पे आता हूं, कौन सारथी है, कौन चला रहा है इसको? क्या प्रभु श्री कृष्ण चला रहे हैं? कृष्ण Janmashtami बेटर हुआ कि आपकी जो ड्राइविंग फोर्स हो प्रभु श्री कृष्ण हो, द कृष्णा हो, द कॉन्शियसनेस ऑफ कृष्णा हो, तो तो बेटर है। The Krishna is Nikhileshwaranand, no difference at all. वो हो तो कोई डिफर नहीं करता, क्योंकि कृष्णा आपकी ड्राइविंग चल। क्या आपकी, आपके, आप सुबह से शाम तक काम इसलिए करते हो क्योंकि आपके अंदर असुरक्षा की भावना है? इट मीन्स एक insecurity, the process of insecurity is the driving force behind your working. क्या उसके क्या रिजल्ट आएंगे? जिसको जो असुरक्षा की भावना है, जिस आदमी को काम करने के लिए मजबूर कर रही है, उसका काम करना बेकार है। क्या कोई भय, भय, कोई फियर फैक्टर बैठा हुआ है, अरे काम नहीं करेंगे तो कैसे क्या होगा, या सब करते हैं इसलिए मैं करूं, ये ड्राइविंग फोर्स है। What is the driving force behind it? उसके पीछे का ड्राइविंग फोर्स क्या है, ये चेक कर लेना चाहिए एक बार। और जब आप ये चेक कर लोगे कि इसके पीछे का ड्राइविंग फोर्स, ये Nikhildham बना हुआ है, अब इस Nikhildham को बनाने का ड्राइविंग फोर्स क्या है? क्या ये है कि लोग मेरी आरती उतारें कि मैंने निखिलेश्वरानंद का मंदिर बनाया, ये ड्राइविंग फोर्स है क्या? तो तो मैं तो हो गया मेरा कल्याण। नहीं। क्या ये ड्राइविंग फोर्स है कि मेरे को इससे बहुत यश की सिद्धि कीर्ति मिलेगी, या ये ड्राइविंग फोर्स है कि मेरे को इससे पुण्य, मेरे पुण्यों का उदय होगा? बहुत सारी किताबों में लिखा होता है पुण्यों का उदय होगा। नहीं, फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, ये Nikhildham का निर्माण पुण्यों के उदय के लिए नहीं बनाया गया है, बिल्कुल नहीं बनाया गया है। क्या इसके पीछे ये ड्राइविंग फोर्स है कि मेरी आरती उतरेगी, मेरे पांव छू लेंगे? या बहुत सारे मिलियंस ऑफ हो सकते हैं जिसके कारण आप कह सकते हो कि ये ड्राइविंग फोर्स है, इसको आपने अपनी या मैंने अपनी ईगो को सेटिस्फाइड करने के लिए निखिल Nikhildham बनाया। कुछ भी नहीं है ऐसा। एक बहानी, एक माता जी भी इसकी साक्षी हैं, मैंने कहा ना अति संवेदनशील आदमी को चुभ जाती हैं कुछ बातें, डीपली चुभ जाती हैं। मैं माता जी बैठे हुए थे लीलापति हॉस्पिटल में, जब गुरुजी का अंतिम समय चल रहा था, तो मेरी माता जी ने आपकी साधना से कहा, आपकी गुरु मतलब साधना की गुरु माता ने साधना से कहा कि बेटा जब राज तिलक का समय आया तो वनवास हो गया। या आपकी माता जी से कहा, साधना से कहा उन्होंने कि गुरु जी की पत्नी ने कहा कि बेटा जब राज तिलक का समय आया तो वनवास हो गया।
मतलब गुरुजी जो थे सदगुरु स्वामी निखिलेश्वर is a big fighter, वो सारी जिंदगी एक परम योद्धा की तरह लड़ते रहे। हर विपरीत परिस्थिति, अपने प्रवचन में भी कहते थे, हर विपरीत परिस्थितियों से उनको, उनको हमेशा विपरीतता के अलावा कुछ नहीं मिला। हाँ, हम लोग तो ये इसीलिए वो उसने अपना, उन्होंने अपने लव चाइल्ड को बहुत इंपॉर्टेंस दी है। तो हमेशा विपरीत, और हाँ, उनने जीवन को अनुकूल बनाया। तो he is a big fighter, वो इतने बड़े योद्धा थे, मैंने ऐसा योद्धा ही नहीं देखा आज तक। हर चीज से युद्ध किया, अपने शरीर से युद्ध करते थे, सब चीज से युद्ध करते थे, विपरीत परिस्थितियों से, कॉम्पिटिटर ये वो दुनिया भर के पचड़े युद्ध करते थे। पर वो बात हमको वहां चुभ गई, वो बात हमको वहां लग गई। वो इसलिए लग गई कि ये कितनी बड़ी बात कह दी इन्होंने। उनकी पत्नी रही है तो उनको नेचुरली समझती हैं, मैं मान सम्मान करता हूँ, आदर करता हूँ, चालीस पचास साल साठ साल उनके साथ बिताए उन्होंने, तो वो पूजनी है, निश्चित है, इसमें कोई दो मत नहीं। उन्होंने कह दिया बेटा अब तो वो, वो भी इस दुनिया में नहीं है, तो कह दिया कि जब राज तिलक का समय आया तो वनवास हो गया। हमने एक बात साफ साफ शब्दों में कह दी, हम लव चाइल्ड हैं, आपका राज जो जिसको जो काल आपको वनवास लिखता है लिखता रहे, हम आपको वनवास होने नहीं देंगे। और हमने अपने गुरु जी को राज राजेश्वर के रूप में, राजा के रूप में Nikhildham में स्थापित करके बिठाया है, और राजा के रूप में पगड़ी लगा के सिंहासन पर बैठते हैं और यहीं आरती उतरती है और यहीं पूजा होती है। हमने राज राजेश्वर के रूप में बिठाया, हम नहीं मानते। हम काल को भी, हम काल को भी जीत कर निकल गए। हम काल तो कुछ तुझे जो करना कर। अभी आने वाला एक अंक है जिसमें मैंने काल सहस्त्रनामावली छापी है, और काल सहस्त्रनामावली इसलिए छापी है, जो काल, जो, जो, जो काल होते हैं ना, ये महाकाल, महाकाल क्या है, ये काल उसी के अंडर में काम करते हैं। स-, एक हज़ार आठ जो नाम है काल के, वो महाकाल, और उन एक हज़ार आठ नामों पे जो, जो जीत हासिल कर लेता है वो महाकाल कहलाता है। तो हम काल को भी नहीं मानते। काल कहते भैया ठीक है, तू, तू वनवास कर, हम, हम निखिलेश्वरानंद को राज राजेश्वर के समान बिठाएंगे, और बिठाया। और आज आप मंदिर देख लीजिए, पूरा महल है, पूरे महल के समान बैठे। माता जी भी गई होंगी तो हलवे के प्रसाद चढ़ा के आई होंगी, वो भी शुद्ध घी के। क्यों? क्योंकि राज राजेश्वर का भोग लगा के आई होंगी, छप्पर प्रकार के भोग लगते हैं। तो वही पगड़ी पहन के बैठते हैं, वही स्वर्ण सिंहासन पे बैठते हैं। तो जो कोई कुछ भी करे, स्पिरिचुअलिटी में ये ताकत है, this is the, this is a pure relationship of love. और जहां पे अपने, अ, लव, लव चाइल्ड के लिए सूर्य लड़ने के लिए खड़ा हो जाता है, वायु देवता लड़ने के लिए खड़े हो जाते हैं, अपने लव चाइल्ड के लिए खड़े हो जाते हैं, कृष्ण खड़े हो जाते हैं। जब रुक-, रुक्मणी से जो कृष्ण की औलाद हुई है, रुक्मणी का प्रेम विवाह कृष्ण के साथ, वो लेकर गए उनको वहां से, तो रथ पे लेकर गए, जो उनसे जो संतान उत्पन्न हुई थी उसके लिए तो भगवान श्री कृष्ण ने उनके कितने पुत्र मर गए कृष्ण भगवान के। जब अनिरुद्ध उनका जो पुत्र ना, सॉरी नाम याद नहीं रहता है कई बार क्या नाम था उनका, जब उनका हरण हो जाता है रुक्मणी पुत्र का, तो भगवान श्री कृष्ण सुदर्शन चक्र उठा लेते हैं। उन्होंने अपने परिवार के लिए कभी सुदर्शन चक्र नहीं उठाया, पर अपने लव चाइल्ड के लिए उस महासुदर्शन चक्र उठा लेते। भाई अपने बच्चों को कोई प्यार नहीं करता, पर बच्चों के बच्चों को बहुत प्यार किया जाता है।
अगर बच्चों से जो बच्चे पैदा होते हैं उनको माँ बाप कितने भी खड़ूस हो उनको नहीं डाले, चल ठीक है यार, देखो they are, उनमें एक भाव आ जाता है, एक लव का भाव आ जाता है, एक Love Child का भाव आ जाता है। यही त्रिपुर सुंदरी है, यही श्रीविद्या है, यही श्रीविद्या है कि आपके वंश में और आपके अंदर ऐसे भाव की उत्पत्ति हो, then you become a love child, you will get everything. आपको सिद्धियां, विद्या, ये सिद्ध, ये सब चीजें सब ऐसे ही मिल जाएंगी, गुरु मार्ग में ऐसे ही मिल जाती है, क्योंकि गुरु मार्ग चलता ही इससे। हमने देखा है ना, कहाँ माता जी, कहाँ निखिलेश्वरानंद, कहाँ किस प्रदेश में वो, किस प्रदेश में ये, कहाँ कौन, कहाँ कौन, ना जान ना पहचान, बड़े मियाँ सलाम, फिर भी वो, फिर भी नाम लेते, फिर भी बुलाते, कोई खून का रिश्ता नहीं, कोई हड्डी चमड़ी का रिश्ता नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कोई स्वार्थ का रिश्ता नहीं कि ये मेरी आरती उतार, कुछ नहीं। पर हाँ, कुछ तो है उसके पीछे, कुछ तो उसके पीछे बात थी जिसके कारण ये चीज़ें होती हैं, और इन चीज़ों का इतना महत्व होता है और इन चीज़ों के कारण ये सारी चीज़ें चलती हैं। बहुत सारा जीवन ऐसा है, बहुत सारे जीवन की बड़े गुरु के, बड़े गुरु जी के साथ बीते हुए क्षण ऐसे हैं, बीती हुई बातें ऐसी हैं, बीती हुई स्थितियां ऐसी हैं, जिसके मैंने आपको हिंट, मैं, ये किसी शिष्य ने मुझे लिखा कि गुरु जी आप बहुत रहस्यमयी हैं, माता जी आप बहुत रहस्यमयी हैं। हाँ, उसने सही कमेंट लिखा, वो ही, he made a right comment, क्योंकि वो इस बात को समझ गया, क्योंकि मैं श्रीविद्या की उपासना करती हूँ जो रहस्यमयी है, जिसके रहस्य को कोई समझ ही नहीं पाया आज तक, जिसके रहस्य, मैं एक बार कुछ काम था बड़े गुरुजी का, तो भोपाल का एक सबसे बड़ा नोटरी होता था उस जमाने में, कुछ Srivastava, I went to that fellow, और, अ, मैंने कुछ नोटरी बनवाना था, तो मैंने गुरुजी का बहुत सारे काम होते हैं, why should I tell you, तो मैं बनवा रहा था नोटरी, तो उसने मुझसे एक बात कही, यार आपके जो गुरुजी है ना वो विश्व ब्रह्मांड के सारे रहस्यों को समझ गए। सबसे बड़ी बात उसने कही कि जो बड़े गुरुजी हैं आपके, मैं तो मिला, पर ब्रह्मांड के सारे रहस्यों को समझ गए। मैंने उस समय ध्यान नहीं दिया, मैंने कहा यार ये नोटरी है, तू बना बुरू दे, छुट्टी कर, तेरी कहानी वानी बाद में सुनेंगे हम। तो हाँ, तो वो सारे रहस्यों को समझे बैठे हुए हैं, तो जब जिनके सामने सारे रहस्य अनफोल्डिंग कर देते हैं, जिसके सामने life is a puzzle, life is a mystery, जिसके सामने लाइफ की सारी मिस्ट्री खुल जाती है, जिसके सामने सारी चीजें खुल जाती हैं, वो जो समझ जाता है सारे रहस्यों को, सारी चीजों को, जो क्रिया को समझ जाता है।
तुम भी तो यही कहते हो, तो बहुत रहस्यमयी हो जाओ।
और मैंने बोला ये Love Child की क्रिया मैं बहुत करता हूं। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूं, this is true, I had seen Sara Ali Khan, मैंने उसको एक दिन देखा टीवी में, आज से अब सात आठ साल पहले ऐसे ही चलते फिरते टीवी में देखा, बस मैं समझ गया, उसको एक नजर पड़ी मेरी, मैंने कहा ये लड़की बहुत ऊपर जाएगी, ये टॉप हीरोइन बनेगी और टॉप क्लास की हीरोइन बनेगी, इसके, इसके, इसकी किस्मत में सौ सौ दो दो सौ करोड़ की फिल्में आएंगी और जिस फिल्म में काम करेगी हिट फिल्म देगी ये।
वो न, न तुम हमें जानो न हम तुम्हें जाने, न वो मुझे जाने न मैं उसे जानूं, वो कहाँ मैं कहाँ, न मेरा उससे कोई संबंध है उसका मेरे से कोई संबंध, और मुझे रखना भी नहीं है। पर नज़र पड़ गई, नज़र के सामने, एक बार नज़र के सामने से गुजर गई, मैंने एक बार में कहते ये जाने वाली टॉप पर जाएगी, नंबर वन बनेगी। अरे कौन देगा भाई? आप ये समझ लो, जो श्रीविद्या के उपासक है, आपकी माता जी या मैं जो श्रीविद्या की बात करते, श्रीयंत्र की बात करते, हम ही रूप देंगे, हम ही यौवन देंगे, हम ही जवानी देंगे, हम ही आपको क्या कहते हैं यश देंगे, हम ही प्रसिद्धि देंगे, हम ही कीर्ति देंगे। ये ऐसा नहीं कि हम अपनी आत्म, आप सोचो कि हम अपना वो कर रहे हैं, हम ही ऊपर उठाएंगे, हम ही नीचे गिराएंगे, हम ही आपको ऊपर उठा देंगे, हम ही नीचे गिरा देंगे, हम ही आपकी, आपको, आपकी जीवन की रेखा को बदल देंगे, हम ही उसमें कुछ नया बना देंगे, क्योंकि हम श्रीविद्या के उपासक हैं। हम कुछ भी कर देंगे, हम कहाँ से, हम आपको अर्श, फर्श से अर्श पे पहुंचा देंगे, और ज़्यादा करोगे तो रिवर्स भी हो जाता है। हम कुछ नहीं करेंगे, बस एक नज़र का खेल है, जिधर नज़र इना, जिधर नज़र उड़ गई वहाँ सब कुछ, सब कुछ खेल उठेगा, फिर तो वो तो हो गए। तो एक नज़र पड़ती, सामने वाला लेने वाले की कैपेसिटी होनी चाहिए। हम, मैंने कितने लोगों को बनाया है, मैं सच बताऊं आपको, मैं तो बहुत सारे मॉडल्स को देखता रहता हूं, बस एक बार मैं कह देता हूं यस ये निकलेगी बहुत आगे, और इससे लव चाइल्ड की उत्पत्ति होगी। उसके लिए हमको कोई सेक्स करने की जरूरत नहीं है, किसी से फिजिकल रिलेशन बनाने की जरूरत नहीं है, किसी से प्रेम प्रेम चिल्लाने की जरूरत नहीं है, किसी के साथ रहने की जरूरत नहीं है, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हम अपनी नज़रों से ही सारे काम कर देंगे, बस एक बार देख के सोच भर लेंगे और काम हो जाएगा। उसके घर में लव चाइल्ड उत्पन्न हो जाएगा, उसके घर में कुछ विलक्षण उत्पन्न हो जाएगा, उसके घर में कुछ विशेष घटित हो जाएगा, कर देंगे। और ऐसे ही इस देश के ऋषि मुनि करते आए हैं, इस देश के साधु संत करते आए हैं, जिन्होंने जिसको आशीर्वाद दे दिया हाथ उठा के, तो उसके घर में जवाहरलाल नेहरू पैदा हो गया। उनके तो बच्चे नहीं हो रहे थे मोतीलाल नेहरू के, किसी ने हाथ उठा के हाथ श्रीविद्या के हाथ ऐसा कहा जा जवाहरलाल नेहरू तन पर, किसी ने गांधी जी घर में बच्चे बच्चे पैदा नहीं हो रहे थे, उन्होंने हाथ उठा उनके बाप से कह दिया जा, हो गया मोहनचंद करमचंद गांधी उनके घर में पैदा। ये इस देश की कहानी है। यहाँ पे लव चाइल्डों को उत्पन्न किया जाता है, यहाँ पे तो ऐसे कह देते हैं जाओ हो गया हो जा, वो क्या होगा क्या नहीं होगा वो ईश्वर जाने, कह दिया हो गया। क्रिया करनी आनी चाहिए। मैं कितनी मॉडल्स को देखता हूँ, कितनी सुंदर स्त्रियों को देखता हूँ, हाँ, पर किसी पर नजर टिक जाती, नाम तो नहीं लूंगा, बताऊंगा, हाँ ये है, ये लेडी है, इस ये ये आगे बढ़ेगी, इसमें कैपेबिलिटी है लव चाइल्ड को उत्पन्न करने की, ये कर लेगी। ये बात ना किसी से कही जाती है ना किसी से सुनी जाती है, क्योंकि वीडियो है, साधकों का वीडियो है, लोगों तक पहुंचता है, लोग समझें कि क्या करते हैं। रहस्य, रहस्य किसे रहस्य कहते हैं, हम करते क्या हैं, हम यही करते हैं।
कहाँ क्या उत्पन्न करना है, किसके गर्भ से उत्पन्न करना है, किसके कुल में क्या उत्पन्न करना है, किसको पैसा देना है, किसको पैसा नहीं देना है, किसको उसके हाल पे छोड़ देना है। ब्रह्म चलते हैं साथ में। मैंने दो लोगों को अपने से जीवन साथ देखा है, एक आपकी, मैं ऐसा नहीं बैठी आज बोल रहा हूँ, एक इनको देखा है और एक निखिलेश्वरानंद को देखा है। मैंने इन दो लोगों को देखा है, न ये किसी को श्राप देते हैं, न किसी को कोसते हैं, न किसी को गाली बकते हैं, न किसी को भला बुरा करते हैं, न हूँ फट सुहा करके किसी को मरने का मनाते हैं, न किसी के दरिद्र होने का मनाते हैं, न किसी को बर्बाद करने के लिए कोई अभिचार करते नहीं करते। क्या क्या कि थक जाओ, खैर वो तो करेंगे ही नहीं, करते ही नहीं, पर ये नेचुरली होता है। और जिनको कुछ नहीं आता, जो गधे होते हैं बिल्कुल, बस वो मैं इसका बुरा कर दूंगा, इसको बर्बाद कर दूंगा, इस पर बगलामुखी कर दूंगा, इसको न, इसको नष्ट कर दूंगा, इसके घर, इसके घर में ऐसा कर दूंगा, वैसा भूत बिठा दूंगा, इसके घर चौकी बिठा दूंगा, झूठे पाखंडी, कुछ नहीं आता उनको। वो क्या बिठाएंगे, वो खुद ही अभिशप्त होते हैं। तो ये अभिशप्त तो ये इसमें जो लोग चलते हैं वो अभिशप्त नहीं होते। आज निखिलेश्वरानंद महाराज साक्षात श्रीयुक्त हैं, इसलिए है क्योंकि वो अभिशप्त नहीं है, वो अभिशप्तता नहीं फैलाते, वो ना किसी को श्राप देते। मैंने बड़े गुरुजी को कभी किसी को श्राप देते, उनकी तो लोग बहुत गाली बकते थे उनको, तो जो जिसको जो बोला वो परवाह भी नहीं करते थे। पर वो कभी किसी को श्राप देना, किसी का बुरा कर देना, किसी को ये कर देना, किसी छल कपट कर देना, वो किसी के साथ पॉलिटिक्स कर देना, शतरंज खेलना, ये सब उन्हें नहीं सीखा था और न इनने सीखा, और मैं भी नहीं। खैर मेरी छोड़ो, मैं अपने आप को थोड़ा दूर रखता हूँ, अपने आप के बारे में नहीं कहता हूँ बहुत सारी बातें। पर हाँ ये होता है, ये श्रीयुक्त होते हैं कि उनको क्या जरूरत है किसी का बुरा करने की, क्या फालतू की बातों में रखा है। ये एक श्री, इसे कहते हैं श्रीवान होना। एक श्रीवान होने का मैटर है कि वो नेगेटिविटी में नहीं पड़ते। एक बार the master से पूछा गया, यार आप तो इतने पचास साल से बैठ के हर जगह भाषण देते हो, ये करते हो, वो करते हो, दीक्षा भी दे देते हो, मंत्र जो भी करते हो, पर आप बताइए आप क्या परिवर्तन आया लोगों में? लोग पूछ देते हैं कि आपने क्या टोटल ट्रांसफॉर्मेशन किया है? तो उन्होंने एक बात बोली, उन्होंने एक बात बोली, मैं जिन लोगों से मिला हूं, जिनने मेरी किताबें पढ़ी, जिन्होंने मेरे जो मेरे जो मेरे से संस्पर्शित हुए, जिनको मैं जो इनको मैंने टच किया है, जिनको मैंने फील किया है, जो मैं जिन्होंने मुझसे बातचीत की है, they are not going to be criminal at all. वो क्रिमिनल्स नहीं बनेंगे। और मुझे नहीं मालूम। उन्हें सीधे कहा वो क्रिमिनल्स नहीं बनेंगे और मुझे नहीं मालूम। वो किसी के साथ बलात्कार नहीं करेंगे, वो किसी का घर में डाका नहीं डालेंगे, वो किसी की, की, के बच्चे को चाकू नहीं घोपेंगे, वो किसी का क्या, क्या कहते हैं बम नहीं फोड़ेंगे, वो आतंकवादी नहीं बनेंगे, वो कोई कोई घोटाला वोटाला नहीं करेंगे, वो सरकारी पैसा नहीं खाएंगे। इस तरह की जो दुनिया भर की जो आजकल देखते हैं दुनिया भर में जो, जो कचरापंथी चल रही है, वो सब वो सब नहीं करते। वो अपनी जीवन पूरी जिएंगे, उनके पास सारी चीजें रहेंगी। They are not going to be criminals at all. वो क्रिमिनल्स नहीं बनेंगे। और यही सबसे बड़ी बात है।
यही सबसे बड़ी बात है कि आज जो निखिलेश्वरानंद के शिष्य हैं, जो वास्तव में गुरु मंत्र जपते हैं, वो क्रिमिनल्स नहीं होंगे। जो इस Nikhildham में कदम रख के चले गए हैं, जो निखिल और निखिलेश्वरानंद को मान, वास्तव में गुरु मान के चले गए, उनकी पीढ़ियों में, उनके परिवार में क्रिमिनल्स नहीं निकलेंगे। यही मैं आपको बस इसकी गारंटी लेता हूं मैं, और कोई गारंटी नहीं लेता। और गारंटी लेना हो तो वो होगा तो बहुत कुछ, पर उसकी गारंटी नहीं लेता। पर इस बात की गारंटी लेता हूं, जो Nikhildham में आया, बड़े गुरुजी सामने झुका, जिसने बड़े गुरुजी का मंत्र जाप किया, वो क्रिमिनल नहीं बनेगा। उसको सरकार उसके ऊपर रासुका नहीं लगाएगी, उसको नकली इंजेक्शन बेचने के लिए अंदर नहीं करेगी, उसको नकली शराब बेचने के लिए अंदर नहीं करेगी, वो अंड-बंड काम, आलतू फालतू काम नहीं करेगा। बाकी तो सब ठीक है। हरि अनंता, हरि कथा अनंता। माता जी तो कुछ देर आपसे बोलेंगी, फिर मैं बाद में बात करूँ।
अभी तुम्हारे गुरुजी लव चाइल्ड की बात कर रहे थे, मुझे बहुत अच्छा लगा। हनुमान जी भी लव चाइल्ड थे। हनुमान जी को कहा जाता है बाल ब्रह्मचारी। हम हनुमान जी अप्सरा सती अंजना के पुत्र थे। मैंने कहा ना, बहुत सारी बातें पुराणों में लिखी हैं, पुराणों की बातें मैं पुराणों अर्क को नहीं समझा आप लोगों ने कि पुराण क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा राम लव चाइल्ड थे, हनुमान जी भी लव चाइल्ड थे। पर हनुमान जी के बारे में आप लोग कहेंगे माता जी लोग कहेंगे नई बात बता रहे हैं। हनुमान जी जो थे सती अंजना के पुत्र थे। अब सती अंजना कोई बंदरिया नहीं थी, सती अंजना बहुत सुंदर स्त्री थी, अप्सरा थी। और हनुमान जी भी बहुत सुंदर थे, लंबे चौड़े थे और सुग्रीव के सेनापति थे, बहुत सुंदर थे। कोई वानर नहीं थे हनुमान जी, वानर जाति थी उनकी। और हिमालय के एक प्रजाति होती जहाँ वानर लिखा जाता है। जब तुलसीदास ने रामायण लिखी, लोगों ने वाल्मीकि रामायण नहीं पढ़ी, लोगों ने तुलसीदास की रामायण पढ़ी। तो तुलसीदास ने रामायण लिखी तो उस समय बहुत सारी चीज़ें थी, आ, मुस्लिम राज था, ये था, वो था, तो उन्होंने अपने हिसाब से लिखी कि अरे भाई, भाई ऐसा होना चाहिए भरत जैसा, भरत जैसा। वैसे समाज के लोग कहने कि हाँ भरत जैसा भाई होना चाहिए। अरे तुम क्या पत्नी हो, पत्नी होना चाहिए सीता जैसी पत्नी होना चाहिए। ऐसी कोई पत्नी होती है भाई के लिए? क्या ऐसा कोई भाई होता है? भरत जैसा भाई होना चाहिए कि समाज के लोगों को अच्छा लगे। मैं गोस्वामी तुलसीदास की रामायण की बुराई नहीं कर रही हूँ, मैं बता रही हूँ कि उन्होंने लिखा कि और सारे मंदिरों में हनुमान जी को वहाँ, क्योंकि हनुमान जी लव चाइल्ड थे और गुरुजी ने जब बात की को सुग्रीव के सेनापति थे और वहाँ पर सबको लीड करते थे, लंबे चौड़े, बचपन से अष्ट सिद्धियाँ प्राप्त थी और स्वर्णक नाम के गुरु थे उनके, उनके गुरु नाम था और अपने गुरु के बहुत अच्छे शिष्य थे। और उस समय जितने भी ऋषि मुनि थे सब में सबसे ज़्यादा सिद्धियाँ हनुमान जी को प्राप्त थी। बचपन से गिफ्टेड थे उनको, क्योंकि लव चाइल्ड थे बचपन से। लव चाइल्ड जो होते हैं उनको बचपन से सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं। वायु गमन सिद्धि, सारी सिद्धियाँ जितनी भी सोलह सिद्धियाँ होती हैं सब हनुमान जी में थी और हनुमान जी को ये सिद्धियाँ प्राप्त हुई थी और सुग्रीव के सेनापति थे। फिर भगवान, हाँ, हनुमान जी ने शादी भी की और उनसे क्या कहते हैं मकर ध्वज नाम का पुत्र भी हुआ उनका। और तो अब लोग कहेंगे माता जी आप एक नई बात बता रही कि हनुमान जी हनुमान जी वानर नहीं थे। और बाद में रामचंद्र जी के पास आए, तब भी उन्होंने युद्ध किया, हनुमान भगवान राम का एक एक काम किया और दास भाव से काम किया, जैसे एक दास काम करता है। और फिर उन्होंने सुग्रीव को छोड़कर भगवान राम की शरण में आ गए थे। और एक बार किसी ने कहा हनुमान जी से, भगवान राम ने कहा कि तू तो मुझे प्यार करता ही नहीं, क्योंकि किसी ने कह दिया होगा उन्होंने, तो उन्होंने तुरंत अपना सीना चीर के दिखा दिया कि देखो आप और माँ के अलावा तो मेरे अंदर कोई है नहीं है। इतनी सिद्धियाँ प्राप्त हुई हनुमान जी को। और लंबे चौड़े खूबसूरत व्यक्तित्व था उनका, और वानर नहीं थे, और वो लव चाइल्ड थे, और उनकी शादी भी हुई। हाँ, ब्रह्मचारी का मतलब बचपन से ब्रह्म के, ब्रह्मचारी का मतलब ये होता है कि ब्रह्म से जो साक्षात कर ले। बचपन से उन्होंने ब्रह्म से साक्षात, अरे बचपन से ब्रह्म से उनका साक्षात का, बचपन से ब्रह्म का ज्ञान था, बचपन से सिद्धियां प्राप्त थी, इसलिए ब्रह्मचारी हैं। ब्रह्मचारी का मतलब ये नहीं होता कि आप जो पति पत्नी भी ब्रह्मचारी हो सकते हैं। ब्रह्मचारी का मतलब जिसने, जिसकी चर्या दिनचर्या ब्रह्म के साथ जो जीता है, ब्रह्म के साथ उठता है, ब्रह्म के साथ सोता है, वो ब्रह्मचारी थे, बाल ब्रह्मचारी थे और लव चाइल्ड थे। और दास भाव से उन्होंने भगवान राम के सारे काम किए। भगवान राम ने कहा कि जाओ सीता का पता लगाओ, तो सीता का पता लगा लिया, सब कुछ कर लिया, लंका में भी जला दिया और सब कुछ किया उन्होंने। और एक दास से एक ईश्वर बन गए, क्योंकि लव चाइल्ड थे, एक दास थे, राम के दास थे वो, क्योंकि लव चाइल्ड थे, राम के दास थे। हमेशा कहते थे कि राम के मैं दास हूँ, और राम के एक दास से एक ऐसा शिष्य था जो दास से ही भगवान बन गया, कि शिष्य में ही वही क्षमता है जो भगवान बन सकता है, अगर उसमें शिष्यता हो तो। और ये क्षमता हनुमान में थी कि एक दास से वो भगवान बने। और जितने मंदिर भगवान राम के नहीं हैं, उससे ज़्यादा मंदिर हनुमान जी के हैं। और जितने लोग भगवान राम को नहीं पूजते, उससे ज़्यादा लोग हनुमान को पूजते हैं, क्योंकि लव चाइल्ड थे। और आप भी हमारे लव चाइल्ड हैं, आप भी हनुमान की तरह बने, आप भी एक अच्छे शिष्य बने। आपको मैं यही आशीर्वाद देती हूँ।
श्रीविद्या पे बहुत सारे मैं, मैंने दो वीडियो बनाए श्रीविद्या पे, पता नहीं क्या आप लोगों का दिमाग है, आप लोग देखते वेखते हो नहीं उनको, तो देखते वेखते हो नहीं। और देखो एक बताऊं, ये मैंने अपने जीवन की परम गोपनीय जो आपको ज्ञान दिया आगम का, जो जितना बोल्डली और जितना खुल के बोला है उतना कोई गुरु बोलते नहीं, सब कथरी ओढ़ के घी पीते हैं, शिष्यों को कोई सही ज्ञान व्यान नहीं देते। जो ये वीडियो दिए हैं इनको बार बार आपको देखना पड़ेगा, जैसे हम लोग भी देखते हैं। आज हम तो मास्टर्स की बुक्स पढ़ते हैं तो एक बार में नहीं पढ़ते, कई बार पढ़ते हैं, कई बार कुछ मिल जाता है। ये नहीं कि एक बार आपने वीडियो देख के पटक दिया, आप उसका मिसयूज़ कर रहे हैं और दूसरे वीडियो का इंतजार कर रहे हैं, ये गलत हो रहा है। आप उनको वीडियोज़ को देखते रहिए, उन पर कमेंट करते रहिए और आ, जैसे श्रीविद्या, श्रीविद्या के वीडियो को आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि श्रीविद्या सबसे सर्वोपरि विद्या, इससे ऊपर कुछ विद्या विद्या नहीं है। ये द सोर्स है। जो मैंने बातें कही हैं वो द सोर्स की बात कही है। अरे प्रेम तो मोहिनी और मोहिनी रूप विष्णु के मोहिनी रूप और शिवजी में भी हो गया था, शिवजी का भी पथ हुआ तो उससे तो अयप्पा का जन्म हुआ, जिसकी आज पूरे साउथ में सबसे ज़्यादा पूजा होती है। जिसे आप, आपको एक बहुत बड़ी बात, जो दक्षिणामूर्ति गुरु कहलाते हैं, दक्षिणामूर्ति गुरु कौन कहलाए? जो विष्णु और शिव के समागम से जिनका निर्माण, प्रेम से निर्माण हुआ है, वो क्या है, मैंने थोड़ी कहा, सच बात है ये। तो वो क्या कहते हैं, दक्षिणामूर्ति जो कहलाते हैं उनकी पूजा की, तो उसका कारण है, मैं हंसता था, मुझे सब लोग कहते दक्षिणामूर्ति गुरुदेव की जय। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि मैं जब दीक्षा देने निकला तो मेरी उम्र थी उनतीस तीस साल, अब मुझसे मा-, माता जी भी इसी उम्र की, और दीक्षा लेने कौन आ रहा है? साठ साल के लोग आ रहे हैं, सत्तर साल के लोग आ रहे हैं, पिछहत्तर साल के लोग आ रहे हैं। अब हम बैठे छोटे छोटे और दीक्षा लेने वाले बूढ़े बूढ़े आ रहे हैं। अब माता जी दीक्षा थोड़ा जो पर जो समझदार थे वो बूढ़े बूढ़े लोग भी दीक्षा लेते थे, तो कितनी यंग एज में वो दीक्षा दे रही थी, मैं दे रहा था, तो लोग लेने आते थे, हम देते थे। तो इसलिए कहा जाता है दक्षिणामूर्ति गुरु। तो दक्षिणामूर्ति गुरु का मतलब है कि गुरु यंग रहता है और इसमें शिष्य जो होता है वो वृद्ध होता है, और शिष्य वृद्ध होता है और गुरु यंग होता है। तो दक्षिणामूर्ति गुरु या गुरु माता का यही मतलब है कि वो ये जो मैंने कहा ना शिव जी और ये, इससे भी हमारे यहाँ जो वर्णन है, हमारी जो चीज़ें वो कोड में कही गई है, पर उनके बहुत गहन, बहुत गंभीर और बहुत सारे गुह्य मतलब हैं। धीरे धीरे आपको मैं और खोलता जाऊंगा, श्रीविद्या के बारे में, अन्य विद्याओं के बारे में दूंगा। और यही समझ लीजिए जो मैं दीक्षा करने जा रहा हूँ इस कृष्ण Janmashtami पे, वो राम तो दे दिया राज राजेश्वरी, पर लव चाइल्ड दीक्षा ही है एक तरह की, वो तो घुमा फिरा के बात की जाती है, पर आप समझेंगे अकल में थोड़ा सा भी दिमाग की, अगर आपके दिमाग में क्या होता है वो होता है ना, एक पुराने ज़माने में घड़ी होती थी, मेरे पिताजी भरते थे, रोज़ चाबी भरते थे, और फिर दूसरे दिन वो चाबी खत्म हो जाती, फिर चाबी भरनी पड़ती थी। तो ना भी निन्यानवे परसेंट जो शिष्य है उनको रोज़ मुझे चाबी भरनी पड़ती है, रोज़ चाबी भरो, फिर सुबह सात बजे अगर चाबी नहीं भरी तो घड़ी बंद हो जाएगी। पर वैसे ऑटोमेटिक घड़ी आ गई हाथ के इशारे से, अब वैसे ही वो कभी बंद, उनमें चाबी भरने की जरूरत नहीं पड़ती है। आप समझदार होंगे तो राजराजेश्वरी भुवनेश्वरी, अरे नहीं समझते ना, करा लें, ठीक है, इनकी समझ में आ जाए तो करा लें, और
राजाश्वरी दीक्षा ले लेना और रजिस्ट्रेशन भी करा लेना। तुम्हारी मेरी बात तुम्हारी समझ में आ जाए तो ठीक है, और नहीं आए तो ठीक है।
वीडियोस देखते रहना। एक घंटे से ज़्यादा का वीडियो अगर मैंने बना दिया तो तुम्हारे दिमाग का फ्यूज उड़ जाएगा, शॉर्ट, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा माइंड में तुम्हारे, क्योंकि सब्जेक्ट इतना कंट्रोवर्शियल है, इतना गहन है, इतना गोपनीय है, इतना रहस्यमय है और इतना चमत्कारी है और, और इतना वास्तविक है। Actually there is the truth, वास्तविक है, जिसमें स्त्री पुरुषों की, बच्चों की, महिलाओं की, सबके दिमाग की जो, जो चोकिंग है ना, वो मैंने आज यहाँ पे ख़त्म कर दी है। बहुत बहुत आप लोगों को आशीर्वाद है मेरी माता जी की तरफ से। फिर हम दोनों उपलब्ध होंगे, इसको दो चार बार देखते रहना, सोचते रहना, आपके बहुत सारे कार्य हो जाएंगे, ऐसा आशीर्वाद है।